Gladson जी एक आदिवासी पब्लिकेशन आदिवासी हुंकार और झारखंड ह्यूमन राइट्स मूवमेंट के संस्थापक भी है। Gladson जी एक सक्रिय ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट है। तो मैं उन्हें आमंत्रित करता हूँ कि वे अपने वक्ता की शुरुआत करें। इससे पहले Gladson जी शुरू करें, मेरे यहाँ सभी उपस्थित श्रोताओं से एक दरख्वास्त है कि कृपया अपना माइक म्यूट या बंद ही रखें। Gladson जी अपने वक्ता के बाद श्रोताओं के प्रश्नों का ज़रूर उत्तर देंगे। तो इसी के साथ चलिए आगमन करते हैं आज के कार्यक्रम का। Gladson जी, आपका स्वागत है। धन्यवाद।
धन्यवाद रोहित जी। सभी साथियों को जोहार। और आज का जो परिचर्चा का आयोजन आपने किया, आप सभी आयोजकों को मैं तहे दिल से धन्यवाद देता हूँ। और विशेष रूप से जो विषय आपने रखा है, आदिवासी पहचान और अस्मिता, Tribal Identity, इसके लिए भी आपको मैं धन्यवाद देता हूँ। क्योंकि अगर हम देखेंगे इस देश में पिछला सत्तर साल का इतिहास या उससे पहले का अगर नहीं भी देखें तो Adivasi Identity, आदिवासी पहचान को ख़त्म करने की बहुत बड़ी साजिश और एक सुनियोजित तरीके से अभियान इस देश में संगठित रूप से चलाया जा रहा है। आज हम आदिवासी और पहचान की चर्चा कर रहे हैं, इसका ज़रूरत क्यों है? साथियों, जो मैंने कहा कि आदिवासी पहचान और अस्मिता को एक संगठित साजिश के तहत सत्ता के साथ साथ बाहरी ताकतें जिस तरह से अभियान चला रही वो बड़ा कारण है। और वो क्यों कर रहे हैं? क्योंकि आप लोग जानते हैं कि इतिहास से जग जाहिर है कि जो आर्य हैं, जो भारत से भारत में आए, हालांकि भारत में जो भी आए हैं बाहर से ही आए हैं, लेकिन आर्य लोग बहुत बाद में आए हैं और वो अपने आप को ये दावा करने की कोशिश कर रहे हैं, वो दावेदारी कर रहे हैं कि भारत के वो मूल निवासी हैं, वो कहीं आर्य बाहर से नहीं आए हैं। वो इतिहास को बदलने की भरपूर कोशिश वो कर रहे हैं। और आदिवासियों को वो जब तक वर्ण आधारित जाति व्यवस्था के अंदर नहीं ढकेल देंगे तब तक वो खुद को भारत देश का मूल निवासी साबित नहीं कर सकते हैं। यही कारण है, इसलिए वो सरकारी तंत्र के द्वारा और अनेक तरह से भी बाहरी सरकार से बाहरी तंत्र के द्वारा, संगठनों के द्वारा भी निरंतर अभियान चलाते रहते हैं और निरंतर कहते हैं कि आदिवासी जो है कि हिंदू हैं, आदिवासी भी जो है कि वर्ण और जाति व्यवस्था का हिस्सा में ही है, वो बाहर अलग उनकी कोई व्यवस्था नहीं है। अब हमें और यही मूल वजह है कि आदिवासी, उनको पता है कि जब तक आदिवासी पहचान को मटियामेट नहीं कर पाएंगे तब तक आर्य जो है खुद को भारत देश का मूल निवासी घोषित नहीं कर सकते हैं। इसलिए शुरुआती दिनों से ही आप देखेंगे आदिवासी शब्द को एक तरह से असभ्य, जंगली, पिछड़ा, नीच इत्यादि इत्यादि का पर्यायवाची शब्द के रूप में स्थापित करने की पूरी कोशिश की गई है। और यह इसलिए किया गया, उनको यह पता था कि आप अगर किसी समुदाय को, किसी व्यक्ति को गुलाम बनाना चाहते हैं, अपने कब्जे में करना चाहते हैं, तो उनके मन में आपको यह डालना पड़ेगा कि उनके पास जो भी चीजें हैं वो सारा जो है दोयम दर्जे का है और हमारे पास जो चीजें हैं वो एकदम अव्वल दर्जे का है। वही काम अंग्रेजों ने किया। भारतीयों के मन में उन्होंने डाला कि भारतीयों के पास जो भी है वो सारा दोयम दर्जे का है और अंग्रेजों के पास जो भी चीजें हैं वो जो है वो अव्वल दर्जे का है। तो इसी रणनीति के तहत आदिवासियों के मन में यही डाला गया कि आदिवासी का मतलब पिछड़ा, असभ्य, जंगली, और आदिवासियों का खाना वो पिछड़ा पिछड़ा वाला खाना है, आदिवासियों का पहचान, उनकी भाषा, उनकी संस्कृति, उनका रीति रिवाज, उनका रहन सहन, हर चीज को उन्होंने एक षड्यंत्र के तहत ऐसे दिखाया कि ये असभ्य लोग हैं, असभ्यों का सारा चीजें हैं। तो बाद में जब आदिवासी पढ़े लिखे, नौकरी वगैरह में गए, शहरों में गए, तो उनके मन में हीन भावना ऐसे घुस गया, हीन भावना से इतना ग्रसित हो गए। आज आप देखेंगे जितने भी शहर में रहने वाले आदिवासी हैं वो निरंतर अपनी भाषा, संस्कृति, रीति रिवाज, परंपरा, सारे चीजों को छोड़ के अनजाने में और वो जो है कि तथाकथित सो कॉल्ड मेन स्ट्रीम बोलते हैं उसके सारे चीजों को अपना रहा है। आप देख सकते हैं। अब हमें यह देखना है कि आखिर हम अगर कह रहे हैं कि मुख्य धारा में आदिवासियों को तथाकथित सो कॉल्ड मेन स्ट्रीम में नहीं जाना है, तो आखिर आदिवासी हैं क्या, कौन है? आदिवासियों के बारे में अगर हम अंतर्राष्ट्रीय परिभाषा में ना जाएं, आ चूंकि आप सारे लोग पढ़े लिखे लोग हैं तो आप जानते हैं यूएन डिक्लेरेशन वगैरह क्या है, वहाँ यूएन का क्या स्टैंड है वगैरह वगैरह, वहाँ का स्पेशल रिपोर्टियर ने क्या डिफिनेशन दिया, उस पर मैं नहीं जा रहा हूँ। लेकिन अगर भारत के विद्वानों की हम बात करें, उसमें डॉक्टर रामदयाल मुंडा आज कोई पहचान के मोहताज नहीं है। उन्होंने आदिवासी समाज को बहुत बेहतरीन तरीके से परिभाषित किया है। उनकी एक पुस्तक है आदिवासी अस्तित्व और झारखंडी अस्मिता के सवाल, उसमें वो व्याख्या करते हैं कि आदिवासी समाज जो है वो प्रकृति के साथ सहजीवन, जाति विहीन, वर्ग विहीन, सामूहिकता, समानता एवं स्वायत्तता पर आधारित है और उस समाज का अपना जरूरत पर आधारित इकोनॉमिक सिस्टम है, नीड बेस्ड इकोनॉमिक सिस्टम है और उनके पास न्यायिक व्यवस्था भी है, पारंपरिक स्वशासन व्यवस्था है। तो जो समाज इतना बेहतरीन है, जो जाति विहीन, वर्ग विहीन, सामूहिकता, समानता, स्वायत्तता पर आधारित है, उस समाज को असभ्य, जंगली, पिछड़ा वगैरह वगैरह बताकर उनको गैर मतलब वर्ण एवं जाति आधारित समाज, जो आप जानते हैं कि किस तरह से वर्ण और जाति की वजह से हमारा देश आज पूरा परेशान है। मतलब एक इंसान को इंसान के रूप में नहीं देखा जाता है, विभिन्न तरह का भेदभाव है, जाति के आधार पर, वर्ण के आधार पर, रंग के आधार पर, लिंग के आधार पर पूरा देश में भेदभाव भरा पड़ा है और उसका मूल वही है वर्ण और जाति आधारित व्यवस्था। और एक आदिवासी समाज जो जाति विहीन है, वर्ग विहीन है, जो समानता पर आधारित है, सामूहिकता पर, स्वायत्तता पर आधारित है, उसको मटिया, उसका अस्तित्व को मटियामेट करके, उसकी पहचान को मटियामेट करके इधर समाहित करने की पूर्ण साजिश इस देश में अभी तक चलाई जा रही है। वेरियर अल्विन एक ऐसे मानव शास्त्री रहे, उन्होंने आदिवासी समाज के बारे में लिखा। वो कहते हैं कि आदिवासी समाज, हम जो तथाकथित सब समाज बोलते हैं खुद को, उससे सौ साल आगे है, हमसे सौ साल आगे है आदिवासी समाज। उस समाज का एक व्यक्ति का दुख पूरा समाज के लिए दुख है और एक व्यक्ति की खुशी पूरा समाज के लिए खुशी है। उन्होंने इतना बेहतरीन तरीके से किया, लेकिन और बाकी लोग बाकी लोग किस तरह से लिखे हैं अपने किताबों में, वो भी आप आप खुद पढ़े हैं तो आप देख सकते हैं कि किस तरह परसेप्शन बना। अब इसमें कोई दो राय नहीं है कि भारत आदिवासी जो हैं वो भारत के प्रथम निवासी हैं। अब इस बात को निरंतर खारिज करने की कोशिश आर्यों ने की है, लेकिन अभी जो रखीगढ़ी में आप जानते हैं जो कंकाल मिला है चार हज़ार साल पुराना, उसमें ए, उसमें जो मिला है डीएनए, वो आर्यों का डीएनए नहीं है, इसलिए परेशान है, उस रिपोर्ट को दबा के रखा है। वो कैसे भी चाहते हैं कि उस रिपोर्ट के द्वारा खुद को स्थापित करेंगे, लेकिन उनका जो अपना दस्तावेज़ है, पहले से सब कुछ लिखा हुआ है कि आर्य लोग बाहर से आए, कैसे आए, तो ये जितना भी कर लेंगे ये नहीं कर पाएँगे। तो स्पष्ट है इस मामले बारे में सुप्रीम कोर्ट ने पहली बार कम से कम इस बात को रिकॉर्ड किया, ऑफिशियली कहा, कैलाश एवं अन्य बनाम महाराष्ट्र सरकार में उन्होंने कहा कि आदिवासी ही हैं जो भारत के प्रथम निवासी हैं, और पहली बार ऑफिशियली आदिवासी शब्द का उपयोग सुप्रीम कोर्ट ने उस जजमेंट में किया है। और उन्होंने उतना ही नहीं किया, उसमें उसमें आंकड़ा भी उन्होंने कहा, बताया। उन्होंने कहा कि भारत देश के आठ प्रतिशत आदिवासी ही भारत के प्रथम निवासी हैं और बाकी बानबे प्रतिशत लोग भारत के बाहर से या तो आक्रमण करके आए हैं, उनके वंशज हैं, या फिर जो व्यापार करने आए। अब इसमें बहुत सारा डिबेट हो सकता है, बहुत सारा वो अलग विषय है, लेकिन मैं सुप्रीम कोर्ट को कोट कर रहा हूं, उनका जो अपना जजमेंट में उन्होंने जो कहा है।
अब हम लोग जाते हैं थोड़ा आदिवासी पहचान में अगर हम जाएंगे तो ब्रिटिश जमाने में आदिवासियों के लिए कैसे शब्दों का उपयोग किया जाता है, कौन-कौन शब्द ज्यादा उपयोग किए गए, इसमें आप देखेंगे एबोरिजिनल उपयोग किया गया, first inhabitant, native, tribe, tribals इत्यादि। अगर उनका आप सेंसस देखेंगे, भारत में जो पहला सेंसस हुआ वो सेवनटीन सेवेंटी वन, उन्होंने एटीन सेवेंटी वन, लेकिन फुल सेंसस जो माना जाता है अठारह सौ इक्यासी को माना जाता है। तो उस वहां से लेकर भारत आजाद होने से पहले तक, मतलब उन्नीस सौ इकतालीस तक का सेंसस जितना भी उठा लेंगे आप देखेंगे उसमें आदिवासियों के लिए अलग धर्म कॉलम रखा गया था, जिस तरह से हिंदू, मुस्लिम, ईसाई वगैरह का है। उस समय में आप देखेंगे उसमें वो सब उपयोग करते हैं, एबोरिजिनल, कहीं पे ट्राइबल रिलीजन, कहीं पे इसी टाइप के, टाइप के शब्द उपयोग करते हैं। लेकिन जब जैसे ही आजाद हो गया भारत, इसको सीधे से सीधे आदिवासियों का अलग कॉलम को हटा के हिंदू कॉलम में सीधा जोड़ दिया गया। उसमें ना कोई बहस हुई संविधान सभा में, कहीं कोई एक बहस आपको नहीं दिखाई पड़ेगा आदिवासियों के धर्म के ऊपर में। और आदिवासियों का अलग कॉलम था अंग्रेजों के जमाने में, तो आजाद भारत में आदिवासियों का सेंसस में अलग कॉलम क्यों नहीं होना चाहिए, उस पर कोई बहस नहीं किया गया। ये एक तरह से आदिवासियों पर सबसे बड़ा अन्याय उस समय में संविधान निर्माताओं ने किया। अब जब एबोरिजिनल शब्द जो है, क्योंकि हमें आदिवासी शब्द का बात कर रहे हैं तो आदिवासी शब्द कैसे आया, कहां से आया, उसका भी जानना चाहिए। जो एबोरिजिनल शब्द आदिवासी अंग्रेजों ने यूज किया था, उसका जब हिंदी अनुवाद की जरूरत पड़ी तब उस समय जो है कि आदिवासी शब्द जो आया, क्योंकि एबोरिजिनल का अर्थ है कि जो आदिकाल से रह रहे हैं, इसी को संदर्भ लेते हुए आदिवासी शब्द की उत्पत्ति हुई। और 1930 के दशक में एवी ठाक ठाकर, जो खासकर उस समय में आदिवासियों के मसलों के लिए जाने जाते थे, गांधी ने उनको असाइन किया था, उस समय में जब आदिवासी इलाके में आए, खासकर इधर झारखंड के इलाके में, उस समय उन्होंने आदिवासी शब्द का जम कर उपयोग किया। और जब बाद के दिनों में आदिवासी महासभा बना, आदिवासियों के बीच में जब राजनीतिक जागरूकता बढ़ी और जब उनको लगा कि हमारे साथ अन्याय हो रहा है, अब हमें इन सब चीजों को राजनीतिक तौर पे लड़ाई इसका लड़ना चाहिए, तब उस समय में आदिवासी सभा बना। और फिर जब 1938 में जयपाल सिंह मुंडा लंदन से वापस आए, तब उन्होंने आदिवासी शब्द को या आदिवासी सभा को आदिवासी महासभा बना दिया, ताकि पूरा राष्ट्र स्तर पर उसका फैलाव हो। और उसी दरमियान आदिवासी शब्द जो है कि राष्ट्रव्यापी बना। उन्होंने बड़े बड़े मंचों से जयपाल सिंह मुंडा ने कहा कि हम आदिवासी हैं और आदिवासी पहचान ही हमारा मूल पहचान है, हम आदिवासी लोग हैं। और इसी को ध्यान में रखते हुए जब भारत का संविधान बना, पहला ड्राफ्ट बना, तो उस ड्राफ्ट का आर्टिकल 13 सब क्लॉज 5 में एबोरिजिनल शब्द डाला गया और जब उसका हिंदी ट्रांसलेशन हुआ तो उसमें आदिवासी शब्द को डाला गया था। लेकिन उसी समय में एक षड्यंत्र हुई और आदिवासी पहचान को संवैधानिक रूप से खत्म कर दिया। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, उनकी मानसा क्या थी वो कहना मुश्किल है, लेकिन वो जो है कि 1 दिसंबर 1948 को सदन में आए और उन्होंने एक संशोधन पेश किया, संशोधन संख्या 491, और उन्होंने कहा कि अध्यक्ष महोदय, मैं एबोरिजिनल और आदिवासी शब्द को शेड्यूल ट्राइब और अनुसूचित जनजाति शब्द से विस्थापित करता हूं, मतलब उसको हटाने का प्रस्ताव रखता हूं। प्रस्ताव पारित हो गया। जयपाल सिंह मुंडा सदन में नहीं थे। जब उनको पता चला तो 2 दिसंबर 1948 को सदन में आए और उन्होंने पूछा, उन्होंने कहा कि डॉक्टर अंबेडकर, मैं जानना चाहता हूं कि आपने आदिवासी शब्द को, एबोरिजिनल शब्द को संविधान से क्यों विस्थापित किया। इसके जवाब में अंबेडकर यही कहते हैं कि आदिवासी शब्द का कोई अर्थ नहीं है, इसीलिए हमने ऐसा किया। आप बताइए कि आदिवासी शब्द का कोई अर्थ नहीं है और शेड्यूल ट्राइब का बहुत बड़ा अर्थ है। तो मुझे जो लगता है, मुझे समझ में आता है कि शायद उनको इस बात का भय हो गया था कि आदिवासी शब्द अगर संविधान में रहा तो आने वाले समय में आदिवासी लोग खुद को भारत का प्रथम निवासी होने का मांग करेंगे, वो बोलेंगे हमें सब अधिकार पहले मिलना चाहिए क्योंकि हम इस देश में सबसे पहले आए हैं, हम इस देश के प्रथम निवासी हैं, तो हमें स्पेशल अधिकार दीजिए, स्पेशल सुरक्षा दीजिए। तो इन सब भय की वजह से, और उनको ये भी लगा होगा कि अगर आदिवासी लोग प्रथम निवासी होते हैं तो बाकी हमारे दलित लोग कहाँ जाएंगे, उनका समस्या तो वहीं पर वहीं रह जाएगा। तो कुछ तो जरूर चला होगा, क्योंकि वो बहुत उसमें आर्ग्यूमेंट तो पेश किए नहीं है, उतना ही कहते हैं कि आदिवासी शब्द का कोई अर्थ नहीं है, जिसको हम मतलब वो कहने मतलब एक्सेप्ट नहीं कर सकते हैं कि आदिवासी शब्द का कोई अर्थ नहीं है, एबोरिजिनल का कोई अर्थ नहीं है, ऐसे कहेंगे तो उतना विद्वान व्यक्ति ऐसे कैसे कह सकते हैं। अब इसको मैं कहता हूं कि ये एक षड्यंत्र के तहत सीधे से सीधे जाति व्यवस्था इस आदिवासियों पर थोप दिया गया। अब बहुत सारे लोग ये कह सकते हैं कि डॉक्टर भीमराव आंबेडकर चूंकि जाति व्यवस्था के खिलाफ थे, उन्होंने जाति को खत्म करने की बात कही और आप ये कह रहे हैं, तो लेकिन अब जब शब्दों का विश्लेषण करेंगे तो उसमें ये स्पष्ट दिखाई पड़ता है। अब सोचिए कि आदिवासी के लिए शेड्यूल्ड ट्राइब शब्द का उपयोग किया गया अंग्रेजी में। अब शेड्यूल्ड ट्राइब को अगर हिंदी में ट्रांसलेशन करेंगे तो क्या आना चाहिए? शेड्यूल मतलब अनुसूची, ट्राइब का मतलब या तो काबिलायत बोल सकते हैं या फिर आप जन बोल सकते हैं। अब जन के साथ एक जाति शब्द तो कहां से आ गया? अनुसूचित जन जाति।
अब शेड्यूल्ड ट्राइब कास्ट तो नहीं है संविधान में, फिर हिंदी में अनुसूचित जनजाति शब्द कैसे, जाति शब्द जुड़ा कैसे? तो उस पर ना कोई कमेटी में बहस हुई, कहीं कुछ Adivasi Identity को लेके कोई कमेटी में कोई कुछ बहस नहीं हुई। अंबेडकर अपने से आए और उन्होंने जो है कि वो जो, जो करना था वो संशोधन उन्होंने पेश किया और उसको संविधान से खारिज करवा दिया। तो मैं सीधे तौर पर कह सकता हूं कि आदिवासी पहचान को उन्होंने संवैधानिक रूप से मटियामेट कर दिया और इसके जिम्मेवार डॉक्टर भीमराव अंबेडकर है, इसमें दो राय नहीं है। इसके लिए कोई भी जिनको बुरा लगे भला लगे मुझे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये कहने में मुझे गुरेज नहीं है कि उन्होंने हम अगर आज आदिवासी पहचान के लिए हम तरस रहे हैं इस देश में तो उसका जिम्मेवार डॉक्टर भीमराव अंबेडकर है। क्योंकि याद रखिए, अगर आदिवासी शब्द संविधान में होता, एबोरिजिनल शब्द संविधान में होता, तो आईएलओ कन्वेंशन 169 भारत में, भारत में लागू करना पड़ता सरकार को, और लैंड टेरिटोरी और रिसोर्सेज से हमें विस्थापित करने की कोई ताकत ही नहीं होती भारत सरकार को। उसके साथ साथ भारत सरकार को यूएन में जाके ये बोलने की ताकत नहीं होती कि हमारे देश में आदिवासी नहीं रहते हैं। तो ये सारे चीजें जो हुई है उसका जिम्मेवार डॉक्टर भीमराव अंबेडकर है, ये मैं सीधा सीधा बोलूंगा, इसमें कोई if but नहीं है। अब आदिवासियों के बारे में देखिए, मैं कभी कभी सोचता हूं कि दूसरा समाज के बारे में हमने कोई समाज को कुछ परिभाषित नहीं किया, लेकिन आदिवासी समाज के बारे में लगातार लोगों ने अपने अनुसार, अपने मनमौजी के अनुसार, मनमाफिक उनको जिस तरह से लगा आदिवासी पहचान को खत्म करना है या क्या मकसद तो उनका, लेकिन वो जाने, लेकिन आदिवासियों के लिए अलग अलग शब्दों का उपयोग किया। मतलब 1930 के आसपास, 30-40 के आसपास आप देखेंगे उस समय में आदिवासी शब्द जो है कि राष्ट्रव्यापी बन चुका था आदिवासी महासभा के आंदोलन के बदौलत। उसके बावजूद उस जमाने में महात्मा गांधी को आप देखिए, आदिवासियों के लिए गिरिजन शब्द उन्होंने निकाला। गिरिजन मतलब जंगल के लोग और कुछ नहीं। तो मकसद क्या था भाई? आज भी साउथ इंडिया में आप जाएंगे तो कुछ कुछ आदिवासी को गिरिजन कहा जाता है, आदिवासी नहीं कहते, कुछ लोग गिरिजन। उसके साथ साथ डॉक्टर भीमराव अंबेडकर भी अपना एक संबोधन में कहते हैं कि सरकार को इन असभ्यों आदिवासी इन असभ्यों के बारे में कुछ कहना चाहिए, करना चाहिए। तो मैं कभी सोच में पड़ जाता हूं, जो आदमी खुद जाति व्यवस्था से त्रस्त है, जिनको खुद जो है कि वर्ण और जाति आधारित व्यवस्था ने इंसान नहीं माना है, वो व्यक्ति एक दूसरा समाज को असभ्य बोल रहा है। तो ये मतलब उनकी सोच किस हद तक थी आदिवासियों के बारे में, इतना नकारात्मक सोच, और उसको मैंने झेला भी। जब मैं बिहार में काम कर रहा था, मैं देखता मुसहर लोग जो बिहार में सबसे नीचे, मतलब सोशल स्टेटस में सबसे नीचे हैं, वो भी मेरे जैसे लोग आदिवासी सुन के अच्छा ये लोग सभ्य पीछे हमसे भी ये गए गुजरे लोग हैं। मतलब इस तरह की चीजें स्थापित हुई है देश में।
कई मरतबा मैंने झेला है, बड़ा बड़ा जगह, कई लोग, एक बड़े विद्वान, दो लोग मुझे बोले, एक ने कहा आप आदिवासी होके इतना बड़ा पोस्ट पे कैसे चले गए। एक बड़ा प्रोग्राम में, एक यूरोपियन यूनियन का प्रोग्राम में मैं था, उस उन दरमियान की मैं बात कर रहा हूँ। तो ये सब चीजें चल रही है और आज भी हमारा आदिवासी निरंतर झेल रहा है। जितना बड़ा पोस्ट में है उसको ऐसे ही देखा जाता है, ये आदिवासी इसको कुछ नहीं आता, ये जंगली है, असभ्य है, पिछड़ा है, वगैरह वगैरह वगैरह। तो उसी तरह जिस तरह गांधी अंबेडकर का ये था, बाद में देखेंगे तो आरएसएस ने वनवासी शब्द का उपयोग किया और आरएसएस जो है कि आदिवासी शब्द को मटियामेट करने के लिए उन्नीस सौ बावन से जो है कि कैंपेन चला रहा है। और जब हम आरएसएस की बात करते हैं तो आरएसएस सिर्फ बीजेपी नहीं है, उस समय में जो आरएसएस की बढ़ोतरी हुई उसमें कांग्रेस का बहुत जबरदस्त योगदान है। आपको मैं बताना चाहूंगा, मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री थे शुक्ला जी। शुक्ला जी ने ही जो है कि एक आदमी को उड़ीसा से उठाकर जशपुर भेजा ये करने के लिए कि आप जाके वहां जाके मिशनरियों के खिलाफ काम करिए, वहां पे आदिवासी ये वनवासी आश्रम बनाइए। और वो व्यक्ति जो है कि जाके वहां पे वनवासी आश्रम बनाया। अब वो वनवासी आश्रम वहां से जो अभियान चलाया, आज देखिएगा पूरा देश में जो है आदिवासी अस्तित्व को मटियामेट करने का काम ही वनवासी आश्रम के द्वारा किया जा रहा है। और आरएसएस आज भी पूरे देश में जो है कि कैंपेन चला रहा है। और आदिवासियों को क्या बोलता है, वनवासी। आज इतना बड़ा ताकत के साथ अभियान चलाने के बाद बाद कुछ कुछ आरएसएस के लोग जो है कि आदिवासी शब्द बोलने लगे हैं। नहीं तो हर जगह आप देखिएगा वनवासी वनवासी वनवासी। क्या मतलब है भाई? हमने आपके समाज के बारे में कुछ नहीं कहा, हमारे समाज के बारे में आप कुछ भी बोलेंगे। जब हम लोग कह रहे हैं, जयपाल सिंह मुंडा ने न सिर्फ सदन में, सदन के बाहर बड़े बड़े सम्मेलन में कहा कि हम आदिवासी हैं और हमारे लिए दूसरा शब्द उपयोग नहीं करना चाहिए, हमें दूसरा शब्द मंजूर नहीं है। जब इतना बड़ा व्यक्ति बोल रहा है, उसके बाद भी जो है कि निरंतर जो है वन वनवासी और दूसरे शब्दों का आदिवासियों के लिए उपयोग किया गया। देश के प्रधानमंत्री मोदी जी जब आए तो उन्होंने क्या किया, वन बंधु। आपको तकलीफ क्या है भाई आदिवासी बोलने में? जब हम कह रहे हैं, हम सारे आदिवासी कह रहे हैं हम आदिवासी हैं, तो कभी वनवासी कभी वन बंधु, क्या हमने कुछ नाम दिया आपका? उसी के साथ राम रहीम के बारे में आप देखिए, उन्होंने अपना फिल्म में जो है कहा कि आदिवासी शैतान है, ये शैतान, ये लोग शैतान हैं, इन जो है कि जिंदा जानवर का जिंदा खून पीते हैं, इनको जो मैं सभ्य बना रहा हूँ। मतलब आप कुछ भी बोलेंगे आदिवासियों के बारे में, तो ये सारे चीजें जो हुई है, इसको हमें जो है कि समझना पड़ेगा कि कैसे आदिवासी अस्तित्व को मिटामेट करने के लिए आदिवासी पहचान को, चूंकि आदिवासी पहचान से इनको खतरा है, इनको लगता है कि आदिवासी पहचान स्थापित हो गई तो फिर हम लोग कहीं के नहीं रहेंगे, ये लोग जो है कि भारत के प्रथम निवासी अपने आप को घोषित कर ही लेंगे, चूंकि है ही हैं। तो उसके साथ साथ यह भी एक शोचनीय विषय है क्या आ, मसला है कि इस देश का ब्राह्मण देश के किधर कहीं भी जाता है वो ब्राह्मण ही रहता है, और आदिवासी झारखंड से चला जाता है दिल्ली तो जो है कि वो आदिवासी नहीं स्टेटस नहीं रहता है। असम, झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ से 150 साल पहले जिनको ले जाया गया असम के चाय बागानों में, उनको जो है कि आज तक एसटी का स्टेटस नहीं दिया गया। क्यों भाई? मतलब झारखंड से असम आदमी चला गया तो आदिवासी नहीं रहा। आपका अगर परिभाषा को ही मान ले, एसटी को ही मान ले, यहाँ से अंडमान चला गया वो आदिवासी नहीं है, यहाँ से दिल्ली चला गया वो आदिवासी नहीं। तो आपने जो है नियम बनाया है कि टेरिटोरी एक होना चाहिए उसका, तो हमारा आदिवासी टेरिटोरी को तो विकास के नाम से लूट के खत्म कर दे रहे हैं। आदिवासी इलाके में जो गैर आदिवासियों का रिफ्लक्स इनफ्लक्स पॉपुलेशन कितना ज्यादा हो रहा है कि हम कहीं के नहीं रहे, हमारा टेरिटोरी बच कहाँ रहा है? तो बाद में आप कहेंगे तो आपका तो टेरिटोरी बचा नहीं, तो आपका तो एसटी स्टेटस खत्म हो गया देश में ऐसे ही। तो इसलिए हमें सोचना पड़ेगा कि कैसे, क्यों ऐसा हो, हो रहा है। जब एक आदि, आदिवासी एक जब कहीं भी पैदा हुआ देश का, तो सब जगह तो एसटी ही होना चाहिए। तो एक जो है कि इस देश में आदिवासियों के लिए बनना चाहिए कि वो कहीं भी रहेंगे वो आदिवासी ही है। अब ये दोनों चीज को भी हमें समझना है, एसटी और आदिवासी, क्योंकि बहुत लोगों को ऐसा लगता है कि जो एसटी लिस्ट में आ गया वो आदिवासी है, और जो एसटी लिस्ट में <laughs> नहीं है वो आदिवासी नहीं है। तो मैंने कहा कि आदिवासी होने के लिए क्या करना है, तो आदिवासी का परिभाषा तो मैंने आपको बता दिया डॉक्टर रामदयाल मुंडा के हवाले से कि आदिवासी कौन है भाई। तो जो आदिवासी आदिवासी समाज में जन्म लिया, उसकी भाषा, संस्कृति, परंपरा, रीति रिवाज में जी रहा है, जिसका जो है कि प्रकृति के साथ सह अस्तित्व का जीवन है, जाति विहीन, वर्ग विहीन, जो जिसका नीड बेस्ड इकोनॉमिक सिस्टम है, अपना पारंपरिक सिस्टम है, तो आदिवासी तो स्पष्ट है, उसमें एक बैठ का तो सवाल ही नहीं। जब एसटी बनाया जा रहा है तो एसटी बनने के लिए क्या जरूरत है? आदिम लक्ष्य लक्षण होना चाहिए, अलग संस्कृति होना चाहिए, भौगोलिक अलगाव होना चाहिए, दूसरे समुदाय से मिलने में संकोच होना चाहिए और आर्थिक पिछड़ापन होना चाहिए, तब जो है कि एसटी रहेंगे। तो कहने का मतलब यह है कि, और इसमें भारत सरकार ने अब तक चार पांच बार नया नया चीज बदला कि एसटी का कौन होगा कौन नहीं होगा बोल के नए नए चीजें उन्होंने जोड़े। तो कहने का मतलब स्पष्ट है, लोगों को ये गलतफहमी नहीं होना चाहिए। भारत सरकार आपको आदिवासी एसटी बना सकता है, आदिवासी नहीं बना सकता है। आदिवासी बनने के लिए आदिवासी का खून होना जरूरी है। हम, हमारा पूर्वज हमें आदिवासी बना तय कर दिया कि हम आदिवासी हैं। और बहुत सारे लोग ये भी उठाते हैं, जब हम आदिवासी पहचान की बात करते हैं, अस्तित्व की बात करते हैं, बोलेंगे आप तो भाई सूट पहनते हैं, आप आदिवासी कैसे हो गए?
सवाल यह है, इसका उनका परिभाषा में तो जितने भारत के लोग सूट पैंट पहनते हैं वो तो भारतीय भी नहीं रहे फिर तो, क्योंकि यहाँ तो साड़ी और धोती पहन ही तो भारतीय परिधान है अगर उनके अनुसार देखें तो। तो ये जो थिथरलॉजी पेश जो करते हैं ना, उनके लिए मैं यह बात कहा। तो कहने का मतलब एसटी होना आदिवासी होना नहीं है। एसटी भारत सरकार तय करती है और आदिवासी होना हमारा जो है कि पूर्वज तय करके गए हैं। इसलिए हम कोई धर्म माने, कोई कोई भी तरह से जिए, क्या खाएं, जो भी कहें, हम आदिवासी हैं, हम अपनी भाषा संस्कृति जानते हैं, हम जो है कि जाति विहीन वर्ग विहीन अपना समुदाय आधारित समाज में रहते हैं, इसलिए कोई ये नहीं कह सकते आप आदिवासी नहीं है, वो आदिवासी है। तो ये बात बहुत स्पष्ट रूप से तय समझ जाना है। इसलिए मैंने कहा कि भारत सरकार के नियम के अनुसार ही आप देखिए कि एक व्यक्ति झारखंड से उड़ीसा चला जाए, झारखंड से दिल्ली चला जाता, असम चला जाता, वो एसटी नहीं रहता है। और जो है कि देश का अपर कास्ट जो है कि देश का कोई भी हिस्सा में चल, चला जाए वो अपर कास्ट ही रहता है। ये तो नहीं चलेगा इस देश में ना। इसलिए तय करना पड़ेगा कि आदिवासियों को आप बहुत दिन तक आप ये नहीं कर सकते हैं और आदिवासियों को ये सब चीजें समझ में आ रहा है। अब हम थोड़ा आजाद भारत के बात की बात करते हैं। जब भारत आजाद हो गया उसके बाद आप देखिएगा कि आदिवासियों के साथ शब्दों की बहुत बाजीगरी हुई है। आदिवासियों को अगर इस देश में मारा गया है तो वो शब्दों से मारा गया है जो आर्यों के आने से शुरू होता है। आर्यों ने जिस तरह से आदिवासियों को आ, कहीं पे आ, बंदर घोषित किया, भालू घोषित किया, कहीं पे शैतान बोल रहे हैं, कहीं पे राक्षस बोल रहे हैं, कहीं पे जो है कि पिछड़ा, जंगली, जाहिल, सब कुछ उनको जो बोलना था उन्होंने बोला, क्योंकि उनको पता है कि आदिवासियों का इलाका को कब्जा तभी कर सकते हैं जब उनको मानसिक रूप से गुलाम बनाएंगे। तो आज हमारे बहुत सारे आदिवासी लोग आर्यों के कब्जे में हो गए, उनके मानसिक रूप से गुलाम हो गए, वो खुद को वनवासी भी बोलने के लिए तैयार हैं। हम लोग जैसे कैंपेन चलाते हैं आदिवासी तो, तो हम लोग को गाली देने वाले लोग भी हैं आदिवासियों के बीच में, ऐसे भी लोग हैं। तो मैं कह रहा था कि शब्दों की बाजीगरी की गई है आजादी के बाद। क्या क्या शब्द उपयोग किए गए? विकास, राष्ट्रहित, आर्थिक तरक्की और ना जाने क्या क्या, नक्सलवाद। मतलब आदिवासियों का अस्तित्व को मिट, मिटाने के लिए, आदिवासियों की पहचान को मिटाकर उनका जमीन, उनकी, उनका इलाका, उनका पूरा जो कि प्राकृतिक संसाधन को लूट लेने के लिए उन लोगों ने ये सब चीजें किए। और ये सब चीजें अंग्रेजों के जमाने से चल रहा है। भारत आजाद हुआ उससे कुछ बदला नहीं हमारे लिए। आपको याद होगा कि अंग्रेजों ने एक समय में क्रिमिनल ट्राइब एक्ट 1871 में उन्होंने कानून बना के एक करोड़ तीस लाख आदिवासियों को सीधे सीधे अपराधी घोषित कर दिया। मतलब कहीं भी कुछ तरह का क्रिमिनल एक्टिविटी हुआ तो सीधे आदिवासियों को पकड़ के जेल में डाल देते थे। आज भी वो व्यवस्था ही चल रहा है ना। आज नक्सली इलाकों में, जिसको बोलते हैं तथाकथित नक्सली इलाका, उन सब इलाका में चले जाइए, वही हो रहा है। उस पर मैं आऊंगा, लेकिन थोड़ा ये राष्ट्रहित विकास हित को भी हम लोग देख लेते हैं।
इस देश में लगभग ढाई करोड़ आदिवासियों को जो है वो विकास के नाम से विस्थापित किया गया। आपको याद होगा जब संविधान सभा में बहस हो रही थी और मरंगों में जयपाल सिंह मुंडा आदिवासी शब्द को लेकर अड़ गए थे, उस समय में सरदार वल्लभ भाई पटेल उन्होंने हम ये जयपाल सिंह मुंडा को कहा, जयपाल सिर्फ हमें दस साल दे दो, दस साल के बाद आप आदिवासी शब्द भूल जाओगे। उनका कहने का तात्पर्य क्या था? वो कहने का तात्पर्य ये था कि हम इतना न्याय दे देंगे आपको कि आप जो है कि आपके दिल में कुछ दर्द नहीं रहेगा, आप जो है कि बाद में कोई दुख तकलीफ एक्सप्रेस नहीं करेंगे, आपके पास चूंकि सब कुछ हो जाएगा दस साल के बाद। और उसी तरह से जब हीराकुद डैम, हीराकुद को जब वो डैम बनाना चाहते थे वहां पर, तब नेहरू का योजना था, तब उस समय में क्योंकि नेहरू रशिया गए, रशिया से आके उनको लगा कि अगर भारत को विकसित करना है, आगे ले जाना है, तो वही जो सोशलिस्ट कैपिटलिस्ट मॉडल को लेके आगे बढ़ना पड़ेगा। तो उन्होंने डैम बनाने का शुरू किया और उस समय में आप याद करते हैं उन्होंने कहा कि ये जो है आधुनिक भारत के मंदिर हैं। आदिवासी लोग हीराकुद डैम में जमीन देने को तैयार नहीं थे। तब उन्होंने जयपाल सिंह मुंडा को कहा कि जयपाल आप जाके अपने लोगों को समझा दीजिए, उनको उनके साथ हम न्याय करेंगे, कुछ भी अन्याय नहीं करेंगे। जयपाल सिंह मुंडा उन पर विश्वास किए, उन्होंने उनका काम कर दिया। बाद में आप देखिए हीराकुद से जो शुरू हुआ पूरा जगह पे एक से एक राष्ट्र हित के नाम पर, विकास के नाम पर आदिवासियों को डैम के नाम पर लिया गया, कहीं पे कोयला खनन, कहीं आयरन और कहीं पे कुछ, कहीं पे कुछ, और आदिवासियों को इतना ज्यादा विस्थापित किया गया, कुछ नहीं दिया। बाद में जयपाल सिंह मुंडा रिग्रेट करते हैं, वो कहते हैं यदि इतिहास ने मुझे सिखाया होता तो मैं नेहरू पर भरोसा नहीं करता। कितना बड़ा दर्द वो बाद में अपना व्याख्या करते हैं। ढाई करोड़ आदिवासियों को विस्थापित किए गए। अब मैं उदाहरण आपको बताता हूं, सरांडा जंगल। सरांडा जंगल में 1925 से आयरन ओर निकाला जा रहा है। देश का 25 प्रतिशत आयरन ओर सरांडा जंगल में है। अब उस सरांडा जंगल में जो है कि 1925 से विकास के नाम पर उत्खनन जारी है। आज भी लगभग तीन हजार करोड़ रुपया का वहां पर आयरन ओर निकलता है प्रतिवर्ष। अब वहां जाके आप देखिए, आज भी आदिवासियों के लिए ना अच्छी शिक्षा का व्यवस्था है, ना अच्छी स्वास्थ्य का व्यवस्था है, ना उनके लिए रोजगार का व्यवस्था है। आज भी वहां पर लगभग 80 प्रतिशत से अधिक पांच साल से नीचे बच्चे जो हैं वो मालनरिश्ड हैं। सत्तर प्रतिशत महिलाएं जो हैं कि खून की कमी से जूझ रही हैं। तो फिर उन्नीस सौ पच्चीस से वहां आयरन और निकाला जा रहा है, उस किसके लिए निकाला जा रहा है? क्यों विकास के नाम पर इतना धोखा आदिवासियों के साथ किया जा रहा है? आदिवासियों का प्राकृतिक साधन लूट कर उनको जो है कि कुछ भी नहीं दिया जा रहा है, उनको जो है कि मरने के लिए छोड़ दी, दिया जा रहा है। आज भी एक पैसा वापस वहां पर नहीं जा रहा है। तो हमें सोचना पड़ेगा, आज भी जो डिस्ट्रिक्ट कमेटी बनाया गया, मतलब मिनरल्स को लेकर कमेटियां बनाई गई हैं कि उनको वापस जाएगा बोल के, क्या उनके पास वापस गया है? नहीं गया है। वहां बल्कि आदिवासियों का निरंतर सरंडा के एक एक कोना में आप जाएंगे तो आपको पता चलेगा सब जगह पे आदिवासियों को कहीं ना कहीं हत्या हुई है। आदिवासियों का खून जो है कि हर कोना आदिवासियों का खून से जो है कि रंगा हुआ मिलेगा आपको। तो राष्ट्र हित के नाम से, विकास के नाम से आदिवासियों को जो है कि इस देश में लूट लिया गया है, आज भी निरंतर लूटा जा रहा है। और उतना ही नहीं, ये भी समझना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ मैं समझता हूँ सबसे ज्यादा गैर आदिवासी ऑडियंस है, इसलिए आपको यह भी समझना पड़ेगा, क्योंकि हम लोग जब भी जल जंगल जमीन की लड़ाई लड़ते हैं, हमारे ऊपर हमें कहा जाता है कि आप जो है कि विकास विरोधी हैं, आप हमारा विकास नहीं चाहते। यही रांची में एक नगरी है जहाँ पे लॉ यूनिवर्सिटी बन रहा था, तो वहां पे लॉ यूनिवर्सिटी, आईआईएम और आईआईटी, हम लोग लड़े। हमारा ये कहना था कि आप प्राइम एग्रीकल्चर लैंड में क्यों एजुकेशन हब बनाना चाहते हैं? झारखंड में बहुत बंजर जमीन है, बंजर जमीन में बनाइए। तब हमें विकास विरोधी कहा गया। तब लॉ यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स एक बार आए, मुझे बोलने लगे कि आप जो है क्यों हमारा, हम नहीं चाहते हैं हमारा भविष्य बने। मैंने कहा बिल्कुल मैं चाहता हूँ आपका भविष्य बने, तो आप लॉ यूनिवर्सिटी क्यों नहीं बनने देना चाहते हैं? मैंने कहा वो मैं बनने देना चाहता हूँ, लेकिन मैंने उनको कहा एक रिक्वेस्ट करूं आपसे, क्या आप लोगों के पास जमीन है, घर है सबके पास? तो उन्होंने कहा हम सभी लोगों के पास है। तो मैंने कहा ऐसे करो, आप अपना अपना जमीन का पट्टा मुझे दे दो, कल ही मैं सरकार से बात करता हूं और आपका घर के पास हम लॉ यूनिवर्सिटी बनवा देंगे। उन्होंने कहा ऐसे कैसे हो सकता है? तो यही समझना है, जब आदिवासी का जमीन जाता है तो लोगों को लगता है कि बहुत अच्छा, लेकिन जब उनको देने की बारी आती है तो उनको लगता है कि ये तो अन्याय हो रहा है हमारे साथ। तो ये दोनों चीजें कैसे चल सकती है साथियों? इसके साथ साथ हमें यह भी समझना पड़ेगा, ग्लोबल वार्मिंग चल रहा है दुनिया में। यूएन ने अक्टूबर 2018 को घोषित कर दिया है कि धरती को बचाना है तो हमारे पास सिर्फ एक दशक का समय बचा हुआ है। अब ये एक दशक में जो ग्रीन हाउस गैसेस जो बढ़ रहे हैं धरती पर, वो किसकी देन है, इसको समझना है। ये सारा देन जो है सबसे ज्यादा कॉर्पोरेट की देन है, आधुनिक विकास का देन है। तो मैं इसलिए कह रहा हूं कि आप अगर सिर्फ आदिवासियों को कहेंगे विकास विरोधी है, ये विकास नहीं चाहता, ये आगे बढ़ना नहीं चाहता, तो ये गलत कॉन्सेप्ट है। आदिवासी अगर ये लड़ रहा है लड़ाई जल जंगल जमीन बचाने का, तो वो आपका भी जीवन बचाने का लड़ाई लड़ रहा है, वो धरती को बचाने का लड़ाई लड़ रहा है। जिस दिन आदिवासी जल जंगल जमीन का लड़ाई छोड़ देगा, उस दिन आप समझ लीजिए कि ये धरती खत्म। ये धरती खत्म इसलिए हो जाएगा कि आप देखिए यूएन का रिपोर्ट कह रहा है कि धरती का एवरेज टेम्परेचर चल रहा है 13.5। अगर वो 1.5 डिग्री और बढ़ गया, वो नहीं, हाँ मतलब वो चल रहा था, हाँ, 1.5 डिग्री और बढ़ गया, तो धरती पर कयामत आ जाएगी। आप बचाएंगे कैसे?
तो ये सोचना है। इसलिए मैं कहता हूं कि हमें जो है जितने भी लोग हैं जो शहरों में रहते हैं, हमें जो है कि आदिवासियों का लड़ाई में साथ होना चाहिए। हम सारे लोग जीवन बचाने की लड़ाई लड़ रहे हैं। आदिवासियों का तो अपना लड़ाई है ही है, लेकिन आदिवासी अपने साथ साथ एक एक जीवित प्राणी का जीवन बचाने की लड़ाई लड़ रहा है। हमें यह भी सोचना चाहिए, ये मानव जो है, आदमी को किसने अधिकार दे दिया धरती पर जो कहता है कि ये सारा धरती हमारा है? जब प्रकृति ने बनाया है सारा कुछ चीजें, जीव जंतु पशु पक्षी छोटे छोटे कीड़े मकोड़े, क्या उनका अधिकार इस धरती पर नहीं है? आप सारा पेड़ जो है कि खत्म कर देंगे, कंक्रीटाइज कर देंगे, क्या उन पक्षियों का अधिकार उसमें नहीं है? ये सोचने का समय है साथियों। ऐसा नहीं चलेगा कि आप कहेंगे हम विकास, हम विकसित हैं और जो जंगल में रहता है वो सारे लोग पिछड़े हैं, वो असभ्य हैं। जंगल के बिना आप नहीं बचेंगे, याद रखिएगा। इसलिए सारे लोगों को जागरूक होना है, सारे लोगों को एक साथ इस लड़ाई को लड़ना चाहिए और हमें एक नीड बेस्ड आधारित दुनिया बनाना पड़ेगा, क्योंकि ये कॉर्पोरेट बेस्ड आधारित दुनिया चल नहीं सकता है। कॉर्पोरेट से धरती ज्यादा दिन तक नहीं बचेगा। इसलिए आप देख ही रहे हैं एलोन मस्क क्या बोल रहे हैं, धरती का अस्तित्व खत्म हो जाएगा, इसलिए आप वो चांद में और दूसरा ग्रह में लोगों को ले जाने के लिए जो है कि वो तैयारी कर रहे हैं। तो ये बेवकूफी हरकत चीजें नहीं है तो क्या है? ये धरती में ही जीवन है, आप दूसरा जगह पे आप जा नहीं सकते हैं, दूसरा जगह जीवन नहीं हो सकता। इस बात को लोगों को समझना पड़ेगा। इसलिए इस धरती को बचाने के लिए आदिवासियों के रास्ते पे चलना पड़ेगा। अब यह मसला है कि चूंकि इसमें स्टेट स्पॉन्सर्ड क्राइम की भी बात करने की कही गई थी, देखिए जिस तरह से शब्दों की बाजी करी करके विकास, राष्ट्रीय हित और आर्थिक तरक्की के नाम पे आदिवासियों का जमीन, उनका इलाका, उनका जितना भी प्राकृतिक संसाधन उनके पास था उसको लूट लिया गया, बहुत कम बचा हुआ है। अब जो है कि उसको लूटने के लिए नक्सलियों का आड़ लिया गया। आपको पता होगा 2008 में भारत सरकार ने एक ब्रिटिश कंपनी जो है उनको उन्होंने इंडियन इकोनॉमी को स्टडी करने के लिए दिया। उन्होंने पूछा, बोला कि आप बताओ कि भारत का इकोनॉमी किस तरह से तरक्की कर रही है। तो जो ब्रिटिश कंपनी उनको बताया कि देखो ये जो रोड रेड कॉरिडोर है उसको अगर आप खाली करा दोगे तो आपकी तरक्की एकदम जो है कि चार गुना बढ़ जाएगी, बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। अब उसी के साथ 2009 में भारत सरकार ने ये घोषणा किया कि माओवाद जो है इंटरनल सिक्योरिटी के लिए बिगेस्ट थ्रेट है। और उसी के बाद अक्टूबर 2009 से ऑपरेशन ग्रीन शुरू किया गया, आपको याद होगा। झारखंड में, छत्तीसगढ़ में, उड़ीसा में सारे आदिवासी इलाकों, या झार मतलब नेपाल से जो इधर बॉर्डर शुरू होता है आदिवासी इलाका आंध्रा तक जाता है। ये मैप अगर भारत का आप देखेंगे तो इसमें आपको ओवरलैपिंग मिलेगा। यही इलाका है जहां पे खनिज संपदा है, यही इलाका है जहां आदिवासी रहते हैं, आदिवासियों का इलाका है, और यही इलाका है जिसको कह रहे हैं कि रेड कॉरिडोर है, ये जो है कि ये इसको खाली कराना है। क्यों खाली कराना है? क्योंकि आदिवासी जल जंगल जमीन की लड़ाई लड़ रहे हैं, इनको खाली करेंगे तभी तो जो है कि खनिज संपदा लूट सकते हैं।
और उसी समय से फोर्स भर के किस तरह से आदिवासियों की हत्या हो रही है आप देख ही रहे हैं। छत्तीसगढ़ में एक से एक हत्या, बीज का बोने से पहले जो फेस्टिवल होता है, फेस्टिवल मना रहे हैं, उनके ऊपर जाके रात में जाके कोबरा बटालियन, सीआरपीएफ सारा गोली चला रहे हैं, सीधे हत्या कर रहे हैं। और जो है कि बड़ा बड़ा ब्रेकिंग न्यूज चल रहा है टीवी चैनलों में कि इतना बड़ा सफलता मिला, नक्सलियों को मार दिया गया। और जब पता चल रहा है कि वो नक्सली नहीं थे, निर्दोष थे, तब जो है कि गृह मंत्री बोलते हैं I am sorry. इसलिए मैं सीधा बोलता हूं, भारत देश आदिवासियों का लाश खरीद रहा है, आदिवासियों की लाश खरीद रही है इंडियन स्टेट। सब जगह आपको दिखाई देगा। अभी आप देखिए, कुछ दिन पहले ही छत्तीसगढ़ का और एक रिपोर्ट आया, जब इन्वेस्टिगेशन हुआ तो पता चल रहा है कि वो सारे आदिवासी निर्दोष थे। पिछला दो दशक का अगर आप उठा लेंगे, जितना नक्सली के नाम से हत्या हुई है, झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र, हर एक जगह पर उठा लीजिए, ईमानदारी से इन्वेस्टिगेशन हो जाए तो आपको मैं बताना चाहता हूं लगभग 90 परसेंट केसेस जो मिलेंगे जिसमें निर्दोष आदिवासियों को नक्सली बोल के मारा गया है। और जब पता चला ये निर्दोष थे, तब क्या कर दिया, पांच लाख रुपए मुआवजा दे दिया, कुछ लाख रुपए मुआवजा, कहीं दो लाख दे दिया, कहीं एक लाख दे दिया। मतलब आदिवासियों का हत्या करके उनका लाश खरीदना इस देश का फैशन बन गया है। और बहुत सारे जो है बुद्धिजीवी ये चलाते हैं डिबेट, वो कहते हैं कि आदिवासियों के लिए भारत का लोकतंत्र बेबस है। मतलब कैसे बेबस है ये लोकतंत्र? जो लोकतंत्र आदिवासियों का निरंतर हत्या कर रहा है, उस लोकतंत्र को आप बेबस बोल रहे हैं। ये लोकतंत्र हत्यारा लोकतंत्र है जिसने आदिवासियों का जीना हराम कर दिया है, उनका जल जंगल जमीन लूटा है, और जब उसको लूट नहीं पा रहे हैं तो नक्सली बोल के जो है कि निरंतर हत्या कर रहे हैं। पिछला दस साल का है आप देखिएगा, लगभग एक हजार आदिवासियों की जो हत्या की कर दी गई है। अभी कल परसों देखिए वहां पर क्या हुआ, नागालैंड में आर्मी ने सीधा जो है गोली मार दिया। तो इस तरह का जो है कि निरंतर ये एक षड्यंत्र है आदिवासियों को खत्म करना का, क्योंकि आज आप देखेंगे पहले जो था वो स्टेट और कॉरपोरेट एक साथ चल रहे थे, अभी जो है कि स्टेट कॉरपोरेट और जो है कि ब्राह्मणवाद, ये सारे लोग एक साथ जो है कि मिल गए। क्योंकि जो आर्य हैं उनको भारत का असली निवासी घोषित करना है, तो आदिवासी खत्म होंगे तभी तो घोषित कर सकते हैं खुद को। इधर कॉरपोरेट जो है कि उसको जल जंगल जमीन लूटना है, उसको खनिज संपदा लूटना है। तो ये सारा एक नक्सस के तहत जो है कि आदिवासियों को खत्म करना चाहते हैं, आदिवासी पहचान को खत्म करना चाहते हैं। और आजादी के समय ही जो शब्द उपयोग किए गए आदिवासियों के लिए, आप याद कीजिएगा, मुख्य धारा, मुख्य धारा में लाना।
आज भी जो है कि बड़ी बड़ी जो रैलियां में आप सुनेंगे, आदिवासी इलाकों में जो रैली होते हैं उसमें प्रधानमंत्री से लेके जितने नीचे छोटे नेता तक आदिवासियों को मुख्यधारा में लाना है। भाई बताओ ना कौन सा मुख्यधारा है, किसको आप मुख्यधारा बोलते हैं? वो इकोनॉमिक मुख्यधारा बोलेंगे जो जल जंगल जमीन खनिज संपदा को खत्म करके धरती को विनाश के कगार पर पहुंचा दिया, वो इकोनॉमिक सिस्टम मुख्यधारा है इस देश में? या आप वो सामाजिक व्यवस्था को मुख्यधारा बोलेंगे वर्ण और जाति आधारित, जहां पे हर कदम पर भेदभाव है, जहां पे एक दलित व्यक्ति से भी जो है कि अच्छा एक कुत्ता है, तो उसको आप मुख्यधारा बोलेंगे? क्या आप उस समाज को मुख्यधारा बोलेंगे जहां पे जो है कि करोड़ों बेटियों की भ्रूण हत्या की गई, उनको इसलिए पैदा नहीं होने दिया गया क्योंकि बेटियां हैं? आप उसको मुख्यधारा बोलेंगे जो लाखों महिलाओं को जिंदा जला दिया या फिर हत्या कर दिया दहेज वो नहीं लाने की वजह से या पुरुषों के मन मुताबिक दहेज नहीं लाने की वजह से? मुख्यधारा कहाँ है भाई, बताया तो जाए। जब आदिवासी समाज एक ऐसा समाज जो जाति विहीन, वर्ग विहीन, समता मूलक, समता आधारित समाज है, जहां नीड बेस है, जहां पे लालच नहीं है, कोई जंगल को बेच नहीं देता है अपना लालची पेट भरने के लिए, उस समाज को जो है आप कहते हैं कि ये मार्जिन पे है। और उस समाज को आप मुख्यधारा का समाज बोलते हैं जो पूरा तबाही मचाए हुए, जल जंगल जमीन को, प्रकृति को खत्म कर रहा है, विनाश कर रहा है, समाज में को जो है तबाही किया हुआ है जाति के नाम पर, धर्म के नाम पर, लिंग के नाम पर, भाषा संस्कृति के नाम पर, वहां पे जो भेदभाव से भरा पड़ा है, उसको आप जो मुख्यधारा का समाज बोलते हैं। तो साथियों, हमें बहुत ही गंभीरता से इन सब चीजों को डिबेट करना पड़ेगा, चर्चा करना पड़ेगा, ऐसा नहीं चल सकता। अब जो है आदिवासियों को आप देखिएगा तो जंगल के भी दुश्मन कहा गया। आदिवासी ही है जो जंगल को बचा के रखा है और उनको बोल रहे हैं जंगल के दुश्मन। आज जंगलों को लूटने के लिए जिस तरह ब्रिटिश ने शुरू किया 1855 में, उस पर बहुत लंबा चौड़ा है तो उसमें मैं नहीं जा रहा हूं, लेकिन जब आजाद भारत हुआ, भारत की आजादी के बाद आप देखिएगा तब भी क्या हुआ, 1976 में नेशनल कृषि आयोग, राष्ट्रीय आयोग जो है एग्रीकल्चर कमीशन, एग्रीकल्चर कमीशन ने अपने रिकमेंडेशन में लिखा कि अगर इस देश में जंगल को बचाना है तो आदिवासियों से जंगलों से जंगलों से आदिवासियों को बाहर निकालना पड़ेगा। और उसी रिकमेंडेशन के आधार पर 1980 में वन संरक्षण अधिनियम बनाया गया और रिजर्व फॉरेस्ट में आदिवासियों का जाना भी जो है कि अपराध माना गया, वहां एक पत्ता तोड़ना भी अपराध माना गया। और उस कानून आने के बाद आप देखिएगा लाखों आदिवासियों पर जो है कि केस किया गया और कितने आदिवासी जो है कि जेल में गए और अभी भी जो है कि उसका दांस झेल रहे हैं। हम लोग निरंतर कहते रहे कि आदिवासी हैं तो जंगल है, आदिवासी नहीं रहेंगे तो जंगल नहीं रहेगा। अंत में 2015 में भारत सरकार को स्वीकार करना पड़ा, उनका जो फॉरेस्ट रिपोर्ट आप पढ़ लीजिए, उसमें वो कह रहे हैं कि भारत का 215 आदिवासी जिला है, वहीं पे जो है कि जंगल बचा हुआ है, और जहां आदिवासी नहीं है जंगल नहीं बचा हुआ।
तो भाई कितना आदिवासियों को किसके किसके लिए जिम्मेदार बने, बनाएंगे? इस देश में बाघ खत्म हो रहे हैं, उसके लिए भी जिम्मेदार माना गया। बाघ लोबी कहता है आदिवासियों को जंगलों से निकालो, वही बाघ मार रहे हैं। आप बताइए कि कौन सा आदिवासी बाघ मार के खाता है भाई? बाघों के खाल किन के घरों में है इस देश में, आप जाके खोज लीजिए। कड़वा बहुत लगता है, लेकिन मैंने खुद देखा है। अगर बाघ के खाल जिनके जिनके घरों में मिलेंगे उन, उनको आप जिम्मेदार नहीं मानेंगे और आदिवासियों को बोलेंगे कि ये बाघ मार रहा है, बाघ को खत्म कर रहा है। सह अस्तित्व से धरती बचती है। आदिवासियों का जो फिलोसफी है सह अस्तित्व, जब तक आदिवासी, जब इंडियन स्टेट नहीं था, सरकारें जैसी चीज नहीं थी, तब सह अस्तित्व था। जंगल थे, जंगल में आदिवासी था, आदिवासी के साथ जंगली जानवर थे, शेर भी था, भालू भी था, वहां पे पक्षी भी थे, गीदड़ भी था, चीता भी, सब कुछ थे। जैसे ही यहाँ स्टेट नाम की चीजें आई, वहां से जंगलों से आदिवासियों को अलग किया गया। कहा इसके लिए कहीं पे बाघ के लिए अलग जो है कि बना रहे हैं ये सेंचुरीज, कहीं पे गिदड़ के नाम से, कहीं पे कुछ के नाम से, लेकिन आज भी बाघ नहीं बच रहा है। क्यों? क्योंकि यही लालची लोग तो जो है कि बाघ वगैरह मार उर के बेच रहे हैं, उनको हिरन को बेच रहे हैं, सब चीज को बेच खा रहे हैं। क्योंकि आदिवासी को वहां से बाहर निकाल देंगे तो आदिवासी देख नहीं पाएगा। तो ये जो पूरे षड्यंत्र इस देश में आज तक चलाया जा रहा है, उसको समझना पड़ेगा। पूरा स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म आदिवासी अस्तित्व को खत्म करने की हो रही है। जबकि हम अगर कानूनन देखेंगे तो आदिवासियों के अधिकार किस तरह के हैं इस देश में? आदिवासियों के पास तीन तरह के अधिकार हैं। एक तो संवैधानिक अधिकार, दूसरा जो है कि कानूनी अधिकार, और तीसरा पारंपरिक अधिकार है। लेकिन इन अधिकारों का जमीनी स्तर पर क्या कार्यान्वयन है? अगर संवैधानिक अधिकार का आप देखेंगे, संवैधानिक अधिकारों में पांचवी अनुसूची और छठवीं अनुसूची है। छठवीं अनुसूची तो मान लीजिए थोड़ा एक्टिव भी है, वह ऑपरेशनल भी है। अगर हम पांचवी अनुसूची की बात करेंगे तो आपको पता चलेगा पांचवी अनुसूची में कुछ नहीं हो रहा है। पांचवी अनुसूची में गवर्नर को इतना ताकत दिया गया है कि वो अपना एक कलम से संसद या विधानसभा के द्वारा पारित किया गया कानून, चाहे वो पूरा का पूरा खारिज कर सकता है या फिर आधा खारिज कर सकता है, यदि वो आदिवासी के लिए खतरा है। इस देश में मुझे बता दीजिए कि कौन गवर्नर है, एक गवर्नर का नाम बता दीजिए जिसने इस देश का जो है कि कोई कानून को खारिज किया गया हो। जबकि आदिवासी इलाके में लैंड बैंक आ रहा है, आदिवासी इलाके में आदिवासियों को जमीन लूटने की बात कार्य चल रही है, आदिवासियों का जमीन सुरक्षा कानून जो है कि उन सबको खत्म करने की हो रही है, लेकिन कुछ कर रहे हैं इस देश के गवर्नर? नहीं कर रहे हैं। उसी तरह अनुच्छेद 46 आर्टिकल 46 क्या बोलता है? आर्टिकल 46 बोलता है कि state shall protect scheduled tribe and scheduled caste from all forms of exploitation.
जब स्टेट के पास इतना जिम्मेदारी दिया गया है तो इतना एक्सप्लोइटेशन क्यों है भाई? तो चूंकि स्टेट ही तो सारा कुछ लूट रहा है, स्टेट ही तो स्पॉन्सर कर रहा है आदिवासी अस्तित्व को खत्म करने के लिए, आदिवासी पहचान, भाषा, संस्कृति, रीति रिवाज सबको खत्म करने के लिए। क्योंकि उसी के तहत देखिए कि मेन स्ट्रीम में लाएंगे। मेन स्ट्रीम में लाने का क्या मतलब है? मेन स्ट्रीम में लाना मतलब एसिमिलेशन, एसिमिलेशन समाहित करना। ठीक उसी तरह जिस तरह से नदी का पानी जब समुद्र में मिल जाती है तो आपको वहां पे नदी का पानी नहीं मिलेगा समुद्र में, उसका वो खत्म हो गया। उसी तरह जब आदिवासी को आप मेन स्ट्रीमिंग करेंगे तो आदिवासी खत्म हो जाएगा, आदिवासी की भाषा, संस्कृति, रीति रिवाज, परंपरा सब कुछ खत्म। आज वही हो रहा है, जो आदिवासी शहर में जा रहा है उसको लगता है मेन स्ट्रीम हो गए, वो ना अपनी भाषा बोलता है, ना अपनी संस्कृति, ना अपना नाच गान करता है। अब दिल्ली में चले जाइए कि आदिवासी शादियों में भांगड़ा कर रहे हैं, उनका अपना नाच गान कहाँ गया भाई? तो ये मेन स्ट्रीम करने का ये सारा जो षड्यंत्र आदिवासी भी बहुत लोग समझ नहीं पाते हैं। तो इस तरह से मेन स्ट्रीमिंग हो रहा है इस देश में। अब उसी तरह जो <clears throat> देखिएगा, पांचवी अनुसूची का मैंने कहा कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स, वो कहीं भी एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, वो नाम से है। जैसे आदिवासी का जमीन लूट को रोकने का काम किसका है? गवर्नर को दिया गया है कि गवर्नर को चेक करना है कहीं आदिवासी भूमिहीन तो नहीं हो रहा है। लेकिन आज देखिए आदिवासी इलाका, पांचवी अनुसूची इलाका, कौन कौन राज्य, झारखंड का ही हम संदर्भ ले ले, रांची उदाहरण के लिए देखिए, रांची जो मुंडाओं का जो है कि इलाका था, यहाँ के 90% गांव मुंडाओं के थे, आज पूरा का पूरा जो है कि अपार्टमेंट और बिल्डिंग सब भर गया, गैर आदिवासी बाहर से भर गए। जब यहाँ का कानून बोलता है, सीएनटी एक्ट बोलता है, एसपीटी एक्ट बोलता है कि आदिवासी का जमीन गैर आदिवासी नहीं ले सकता है, और पांचवी अनुसूची के तहत गवर्नर को जिम्मेवारी दिया गया है कि वो आदिवासियों का लैंड एलिनेशन को रोके, तो फिर आदिवासियों के जमीन पे इतना बड़ा बड़ा शॉपिंग मॉल और अपार्टमेंट और सारा कुछ कैसे बन गया इस देश में? और इस संसद में एक दिन चर्चा नहीं होता है उस पर। छत्तीसगढ़ में जो आदिवासी लैंड रेवेन्यू कोड है, उड़ीसा में लैंड रेवेन्यू कोड है, महाराष्ट्र में, सब जगह आदिवासियों का जमीन बचाने का कानून है। उसके बावजूद आदिवासियों की जमीन क्यों नहीं बच रही है? और इस देश का जो संविधान, इस देश का राष्ट्रपति को कस्टोडियन बनाया है, गवर्नर को कस्टोडियन बनाया है, वो कर क्या रहे हैं? कुछ नहीं कर रहे हैं। वो ठप्पा बन गए, सत्ता का मोहर लगा रहा है और कुछ नहीं कर रहे। सरकार जो भी कानून बनाती है आदिवासी अस्तित्व को खत्म करने का कानून बना रही, सब पर जो है कि वो ठप्पा लगा रहे हैं, उनको कोई मतलब नहीं, अपने संवैधानिक जिम्मेवारी वो निभा नहीं रहे हैं। क्यों नहीं निभा रहे? क्योंकि कॉर्पोरेट का पूरा जो है कि दबाव है, इंडियन स्टेट कॉर्पोरेट स्टेट बन गया है, आज कॉर्पोरेट का गुलाम हो गया भारत और कॉर्पोरेट जो है कि देश को चला रहा है। अब कानून का बात करिए, जैसे मैंने कहा लीगल राइट्स, भूमि संरक्षण कानून ऑलरेडी मैंने मेंशन किया। उसी तरह पेशा है, पेशा कानून बना हुआ है। उसी तरह वन ये अधिकार कानून बना हुआ है। वन अधिकार कानून क्या बोलता है? वन अधिकार कानून सेक्शन फोर सब सेक्शन फाइव बोलता है कि जब तक अधिकार देने का, वन अधिकार देने का काम पूरा नहीं होता है, तब तक उस इलाके में विकास की कोई गतिविधि नहीं होगी। जब भारत का संसद ने इस कानून पेश किया है, पारित किया है, जो कहता है कि आदिवासियों को वन अधिकार देने का काम जब तक पूरा नहीं होता है, तब तक वहां पे जो है कोई विकास का गतिविधि नहीं होगा। तो फिर मोदी सरकार जो है अभी इतना सारा कोल ब्लॉक को प्राइवेट कंपनियों को कैसे दे दिया? सारे के सारे कोल ब्लॉक आदिवासी इलाके में है। आप जो है कि वो कोल ब्लॉक जा रहे हैं और वो आदिवासियों का जमीन लूट रहे हैं और जो है कि आप वहां पे अधिकार नहीं दिया जा रहा है। दो उदाहरण मैं देता हूं। झारखंड में लतेहार है, लतेहार के पास एक कोल ब्लॉक है, उसी कोल ब्लॉक को भी उन्होंने ऑक्शन में दिया है। अब उस कोल ब्लॉक के एरिया में आदिवासी रहते हैं, उन्होंने वन अधिकार के तहत अप्लाई किया पट्टा के लिए। Sub division sub division level committee ने अप्रूव कर दिया कि आदिवासियों को अधिकार देना है, रिकमेंडेशन के साथ डिस्ट्रिक्ट लेवल कमेटी को भेज दिया। अब डिस्ट्रिक्ट लेवल कमेटी बोलता है कि चूंकि उस इलाके में कोयला है इसलिए आदिवासियों को वन अधिकार नहीं दिया जा सकता है। तो भाई कानून उठा के देखिए, सेक्शन फोर सब सेक्शन फाइव क्या बोलता है? आदिवासियों को पहले सेटलमेंट करो उनका अधिकार, उसके बाद ही वहां पे कोल ब्लॉक का बात करो। लेकिन उल्टा हो रहा है भाई जमीन पर। सरगुजा में, छत्तीसगढ़ का सरगुजा में आदिवासियों को कम्युनिटी राइट्स दिए लिए थे, बाद में छत्तीसगढ़ सरकार रिजेक्ट कर दिया, बोलता है कि हमको पता नहीं था, बाद में पता चला कोल ब्लॉक है। तो भाई कानून तो बोलता है पहले अधिकार दो फिर कोल ब्लॉक का बात करेंगे या दूसरे चीज का बात करेंगे, पाइपलाइन का बात करेंगे। तो कानून के खिलाफ ये लोग आदिवासियों का जो भी लीगल राइट्स है, चाहे वो लैंड पर है, फॉरेस्ट राइट्स पर है, या फिर जो है कि पेशा के तहत, सारे चीजों को लागू ही नहीं कर रहे, बल्कि उनके अगेंस्ट में काम कर रहे हैं। अब उसके अगेंस्ट में आप कहाँ चले जाएंगे? कोर्ट जाएंगे, कोर्ट उल्टा बात बोलती है। आपको बता रहे हैं नगड़ी का केस, नगड़ी का केस को लेके हम लोग झारखंड हाई कोर्ट गए। अब झारखंड हाई कोर्ट सुनवाई करते हुए क्या बोलती है, फैसला देते हुए, क्योंकि नगड़ी की जमीन को लॉ यूनिवर्सिटी को सरकार ने छह महीना पहले दे दिया, इसलिए लॉ यूनिवर्सिटी का ये हो गया ये जमीन। लेकिन आदिवासियों के पास पचास साल से उसका जमीन का कागज, उसके बाद भी उनका नहीं होगा। क्या होना चाहिए? क्या जिनके पास पचास साल का पेपर है उनका अधिकार उस जमीन पर बनता है, या सरकार ने पिछले छह महीना से दिया उसका अधिकार बनता है? क्यों ऐसे? क्योंकि झारखंड हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस प्रकाश टाटिया थे, वही लॉ यूनिवर्सिटी के जो है कि चेयरमैन थे, वीसी थे। आप बताइए कि सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस खुद पर जो है कि एलिगेशन लगा हुआ है, उसका सुनवाई करते हैं तो इस देश में आपको न्याय मिल सकता है? तो ये तो सोचने की बात है। उसके बाद भी इस देश में जो चल रहा है चल रहा है, आप देख ही रहे हैं। उसी तरह पारंपरिक कानून, जब पांचवी अनुसूची काम नहीं करता इस देश में, आर्टिकल 19 भी है, आर्टिकल 19 को भी मेंशन कर लेता हूं। जब हम कहते हैं पांचवी अनुसूची इलाका आदिवासियों का इलाका है, आदिवासी लोग रहना चाहिए, तब दूसरे लोग क्या करेंगे, वो 19 उठा लेंगे, आर्टिकल 19 का मेंशन करते हुए कहेंगे कि ये भारत देश में भारत का कोई भी नागरिक कहीं भी जा सकता है, कहीं भी रह सकता है, कहीं भी खेती कर सकता है, व्यापार व्यवसाय कर सकता है, नौकरी पेशा कर सकता है, ठीक है भाई। लेकिन आप उसी आर्टिकल 19 का सब क्लॉज पांच और छह कैसे गायब कर देते हैं? पांच में बोलता है कि यदि आदिवासी या जनरल पॉपुलेशन पर किसी तरह से खतरा है तो state will impose reasonable restriction. क्या है रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन? सरकार को कानून बनाना चाहिए, क्योंकि आदिवासी इलाके में गैर आदिवासी भर रहे हैं, उनका जमीन उनका इलाका पूरा खत्म हो रहा है, इसलिए वहां पे कुछ इलाका में रिस्ट्रिक्शन लगाया जाए, वहां पे लोग नहीं बस सकते हैं। क्यों नहीं रिस्ट्रिक्शन लगाया आज तक सरकार ने? किसी भी इलाके में नहीं लगाया। अब क्या हो रहा है, जब हम अपना पारंपरिक अधिकार का उपयोग कर रहे हैं तब हमें देशद्रोही बताया जा रहा है। पारंपरिक अधिकार क्या? ग्राम सभा। पारंपरिक अधिकार को भी पेशा कानून ने अधिकार दिया कि हाँ ग्राम सभा जो है वो अपने रिसोर्स का पूरा अधिकार वही है। नियमगिरी जजमेंट उठा लीजिए, सुप्रीम कोर्ट ने नियमगिरी जजमेंट में कहा कि गांव में जो भी संसाधन है, जंगल है, पहाड़ है, नदी है, जो भी है, उसका अधिकार ग्राम सभा है। ग्राम सभा जिसको देना चाहे वही देगा। अब इसी संदर्भ में जब इस देश में संवैधानिक अधिकार काम नहीं करता, जब कानूनी अधिकार नहीं करता, तब जो है कि अपने जमीन बचाने के लिए खूंटी इलाके के लगभग 200 ग्राम सभाओं के आदिवासियों ने आंदोलन किया, पत्थलगाड़ी किया गांव में, कहा कि पत्थलगाड़ी किया और लिखा कि हमारे इजाजत के बगैर आप मत घुसिए। तब इस देश में तहलका मचा, ये असंवैधानिक है, संविधान कहता है कि पूरे देश में कहीं भी घुसना है। तो वो क्या बोल रहे थे, घुसे मत थोड़ी बोल रहे थे, वो बोल रहे थे हमसे पूछो। रांची में आप देखिए आदिवासियों की जमीन को लूट कर वहां जो है कि जितना भी अपार्टमेंट बनाया गया है, वहां पे जो है कि बहुत सा कॉलोनी बनाई गई है। कॉलोनी में जब हम लोग जाते हैं तो वहां गार्ड हमको पूछता है कि आप किसके मिलना है, यहाँ पे अपना नाम लिखिए, एड्रेस लिखिए, फोन नंबर लिखिए, फोन कराते हैं तब हम घुसते हैं, पूछ के हम घुसेंगे वहां पर। लेकिन हमारे गांव में कोई भी आएंगे, हम पूछ दिए तो गुनाह हो गया, आदिवासी पूछ दिया तो गुनाह हो गया, बोलता है ये आदिवासी देशद्रोही है। आज खूंटी में जब वो लोग आंदोलन चलाया, बोला कि आप गवर्नर हमें नहीं बचा पा रहा, हमारा जमीन नहीं बचा रहा है, राष्ट्रपति हमारा जमीन नहीं बचा रहा है, हमारा जो है कि कोई भी जमीन बचाने का कानून को लागू नहीं कर रहे, उसका संशोधन कर रहे हैं। तब ग्राम सभाओं ने कहा कि बिना इजाजत के यहाँ नहीं घुस सकते हो। तब दस हजार आदिवासियों के ऊपर देशद्रोह का मुकदमा किया गया इस देश में। आप सोचिए, जो भारत के प्रथम निवासी है उसके ऊपर देशद्रोह का मुकदमा किया गया। आज तक जो है कि केस चल रहा है, दो कई एक सौ पंद्रह लोगों को जेल में डाला गया, कई लोग अभी भी जेलों में हैं।
तो साथियों, कहने का मतलब यह है कि हमारे देश में जहां आदिवासी का सवाल होता है वहां पे ना संवैधानिक अधिकार काम करते, ना कानून, ना पारंपरिक अधिकार। चूंकि इस देश में जो संविधान लागू करने वाले हैं, कानून लागू करने वाले हैं, वही तो लुटेरा हैं, वही तो आदिवासियों को दुश्मन है, वही जो है कि जल जंगल जमीन को लूटना चाहते हैं, हमारा आदिवासी पहचान को मटियामेट करना चाहते हैं, ताकि इस देश का जो है कि वो, वो अपने नाम कर पाएंगे। और हमारे जितने आदिवासी उन राजनीतिक दलों में गए हैं, आदिवासी प्रतिनिधि बनकर आरक्षित सीटों से चुनाव लड़कर, ये सारे के सारे गुलाम बन गए हैं। मैं तो इसलिए कहता हूं कि पॉलिटिकल आरक्षण खत्म कर देना चाहिए। पॉलिटिकल आरक्षण खत्म करो, तब इन, इन आदिवासी नेताओं को पता चलेगा, क्योंकि ये हमारा आदिवासी समाज को नहीं बचा पा रहे हैं, बल्कि ये कॉर्पोरेट के पिट्ठू बन रहे हैं। और दूसरे जो शोषक वर्ग के जो पॉलिटिकल पार्टी हैं, चाहे बीजेपी है, कांग्रेस है, दूसरे पार्टी है, उनके गुलाम बन गए। इन लोगों से आदिवासी समाज नहीं बच सकता है। ना आदिवासी पहचान बचेगा, ना आदिवासी जल जंगल जमीन आदिवासी का बचेगा, ना भाषा संस्कृति कुछ बचेगा, क्योंकि ये कभी संसद में कोई चीज पर आवाज नहीं उठाते हैं, ना पहचान का बात करते हैं, ना आर्टिकल 46 पर बात करेंगे, ना पांचवी अनुसूची पर सवाल उठाएंगे, ना आदिवासी का जमीन लूट रहे हैं उस पर सवाल उठाएंगे, किसी पर नहीं उठाएंगे। तो इनसे उम्मीद नहीं है। तो कुल मिलाकर चूंकि टाइम हो गया लगभग जितना असाइन आपने किया था, आदिवासी जो है, आदिवासी पहचान, आदिवासी का जंगल, आदिवासी का जमीन, आदिवासी का इतिहास, आदिवासी का संस्कृति, सब कुछ एक साथ वो सराबोर है, एक साथ लिंक है साथियों। इसलिए आदिवासी पहचान पर फिर से गौर करना चाहिए। और एक बात मैं जरूर कहूंगा, अनुसूचित जनजाति बिल्कुल भी हम लोग उससे कोई सरोकार नहीं रखते हैं और ट्राइबल से भी सरोकार नहीं रखते हैं, क्योंकि ट्राइबल शब्द अंग्रेजों ने आदिवासियों के लिए दिया और ट्राइबल का मतलब है कि वो असभ्य लोग, नीचे लोग। वो अब सिविलाइजेशन जो शुरू होता है ट्राइबल शब्द के बाद में सिविलाइजेशन स्टार्ट होता है। आप देख लीजिए ना डिफिनेशन, मतलब जब आदिवासी इलाके में गए तो उनको जो जो काले लोग दिखाई दिए उनको लगा ये असभ्य है, जंगली है, तो ट्राइबल शब्द कोई आइडेंटिटी नहीं है। इसलिए जो आदिवासी को लगता है एसटी बहुत अच्छा शब्द है, भूल जाइए, एसटी जब तक आप रहेंगे आप असभ्य ही आप देखे जाएंगे। इसलिए अगर आप अपनी पहचान पर बात करते हैं तो गर्व से कहिए हम आदिवासी हैं, इस देश के प्रथम निवासी हैं। तो हमारी भाषा, हमारी संस्कृति, हमारा खान पान, हमारा रीति रिवाज, हमारा पढ़ावा ओढ़ावा, सारे चीज पर गर्व करना चाहिए। और जो भी साथी सुन रहे हैं, दूसरे जो हमारे साथी गैर आदिवासी साथी हैं, आप सभी को मैं निवेदन करूंगा, अगर किसी को कुछ लगा तो आपको कहीं मेरा भावना पर चोट पहुंचाना नहीं है, लेकिन मूल चीज को समझाने का मेरा एक तरीका है। आप जो है कि आदिवासी आंदोलन में सरोकार आपको होना चाहिए, साथ दीजिए, क्योंकि हम सारे लोग मिलकर आंदोलन करेंगे तभी धरती बचेगी। हम आ, कोई आदिवासी सेल्फिश नहीं है कि सिर्फ अपना जल जंगल जमीन बचाना चाहता है, विकास के लिए नहीं देना चाहता है, क्योंकि ये विकास जो है वो चूहा दौड़ है, सारे लोग टकराए। चूहा जब दौड़ता है तो आगे नहीं देखता, वो सारे सामने दीवार है, टकराएँगे, मरेंगे। तो हम सारे लोग एक दिन जो है टकरा के मरेंगे। यूएन ने हम लोगों को आगाह कर दिया है, इसलिए हम लोगों को मिलकर लड़ना चाहिए। पूरा दुनिया का ही हासिल है, पूरा दुनिया में आदिवासी लड़ रहा है, हत्याएँ बहुत ज्यादा हो रही है आदिवासियों की जो लड़ रहा है। इसलिए आप सभी से निवेदन है कि एक साथ मिलकर हम लोग जल जंगल जमीन को बचाए, हमारा अस्तित्व को बचाए। प्रकृति ने जितना भी जल जंगल जमीन बचाया, जितना जीव बचाया, कीड़े मकोड़े बचाए, पक्षी सॉरी बनाए, पक्षी बनाया, बाघ बनाया, सारे चीजों को बचाना चाहिए। सारे जितने भी जीवित प्राणी हैं इस धरती पर सभी लोगों का बराबर हक है। बहुत बहुत धन्यवाद, जोहार।
धन्यवाद Gladson सर, आपने इतना अच्छा वक्तव्य दिया।
नहीं बोलना।
या, तो आ, मैं एक और बार रिमाइंड कराना चाहूँगा कि ये कार्यक्रम पीएसए के द्वारा आयोजन किया गया है ह्यूमन राइट्स वीक के तहत। आज डे टू है। तो मैं
नहीं चलता चलता।
तो बस दिया है मेरे को।
या तो मैंने चैट बॉक्स में पीएसए के वेरियस सोशल मीडिया हैंडल्स डाले, तो आप वहाँ से पीएसए के बारे में चेकआउट कर सकते हैं। तो अब मैं ये प्लेटफॉर्म ओपन करना चाहूँगा श्रोताओं के लिए, लिसनर्स के लिए, जिन्होंने बहुत पेशेंटली एक घंटा सर से सर की बातें सुनी। आप अपने क्वेश्चंस या तो अनम्यूट करके पूछ सकते हैं या तो चैट बॉक्स में पूछ सकते हैं। So the platform is open for everyone, you can ask your question.
मेरा ये को माँ को कुछ होगा तो
हेलो जोहार।
जोहार।
पूछ सकता हूँ मैं कुछ?
बिल्कुल बिल्कुल।
<laughs> Gladson जी, सबसे पहले मैं आपको धन्यवाद देता हूँ कि आपने आदिवासी अस्तित्व के बारे में आपने बताया और बहुत एनरिचिंग था। लेकिन मेरे लिए, असम के लिए एक वही बड़ा समस्या, आज, आज, आज भी हम दुविधा में हैं कि हमको गवर्नमेंट टी ट्राइब बना के रखा है। टी ट्राइब बोल तो दिया, लेकिन ट्राइबल का कोई फैसिलिटी नहीं है। ए, मतलब जो हम लोग का आदिवासीत्व था उसको भी मतलब छुपा के रखा हुआ जैसा लगता है, जिसके कारण हम जो ट्राइबलिज्म का जो हम लोग का रिजर्वेशन है वो तो हम नहीं पा रहे हैं। दूसरा ये है कि हम जो भूमिपुत्र हैं भारत के या तो असम के, वो उससे भी हम वंचित हो रहे हैं। तो इस लड़ाई में आप भी बहुत समय जुड़े हुए हैं, आप हमारे साथ, आपको काफी ज्ञात है असम के बारे में। तो अब बहुत दिन हो गया कि हमने आपसे जुड़ा नहीं, फिर भी आप हमें रास्ता दिखाइए कि हम क्या करें, कैसे जाएं आगे।
देखिए, अभी आपका मुद्दा मैं निरंतर उठाया हूँ, लेकिन मैं आप सोचता हूँ, थोड़ा मेरा सोच दूसरे तरीके के चल रहा है। अब हमें नई तरीके से इस लड़ाई को आगे, आदिवासी पहचान का लड़ाई जो है उसको आगे ले जाना चाहिए। हमें एसटी के बजाय मुझे लगता है कि संविधान में संशोधन के लिए जोर देना चाहिए कि जिस तरह मरंग के जयपाल सिंह मुंडा ने कहा कि हम आदिवासी हैं और हमें दूसरा शब्द नहीं चाहिए, आदिवासी शब्द हमें संविधान में डलवाना चाहिए और सरकार को एक कानून बनवाना चाहिए कि भारत देश में देश का कोई भी हिस्सा में रहे वो आदिवासी ही रहेगा। उसके लिए कोई एक स्टेट अलग से नोटिफिकेशन जारी नहीं करना चाहिए, एक नेशनल लेवल का होना चाहिए। यदि ऐसा होता है तो फिर आपका समस्या का समाधान यूं ही हो जाएगा, ऑटोमेटिक हो जाएगा। टाइम लगता है, लेकिन इसमें हमको लगता है कि हमारे एमपी हैं, उनको कन्विंस करना चाहिए। आप उस तरह से अगर हम नई लड़ाई लड़ेंगे तो आने वाले समय में थोड़ा हमको लगता है कि दिक्कत तो पड़ेगा। कुछ तो गड़बड़ हुआ, रुकिए।
हाँ, कुछ गड़बड़ है जैसा लग रहा है मुझे भी।
एक मिनट।
शायद उनका नेटवर्क खराब है।
नहीं, आवाज तो जा रही है ना?
हाँ हाँ, आवाज तो आ रही है, बोलिए।
नहीं, मेरा मेरा फेस दिखाई पड़ रहा है, नहीं पड़ रहा है?
नहीं नहीं,
Gladson, अगर आपका ये इनका जवाब अगर खत्म हो गया तो मैं एक आपसे बात करना चाहता था थोड़ा सा।
हाँ, जरूर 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 पूछिए।
जी, मेरा नाम श्याम सुंदर है, दिल्ली से मैं जुड़ा हुआ हूँ आपके साथ, और आपको सुनना और पढ़ना हमेशा कुछ ना कुछ नया सीखने के लिए मिलता है।
धन्यवाद।
और आप लगातार आदिवासी मसलों को प्रॉपर पर्सपेक्टिव और प्रॉपर इंफॉर्मेशन और फैक्ट्स के साथ रखते हैं, जो एक प्रभावी तरीका है। तो हमेशा की तरह आज भी बहुत मजा है आपको सुन के। आप और बिल्कुल सही बात है, पहचान का जो मसला है हमने भी महसूस किया है जब हम मैं भी भारत के सिलसिले में हम लोग अपनी रिपोर्ट लिखते हैं आदिवासी इलाकों से या जो वीडियो रिपोर्ट्स बनाते हैं, तो कमेंट्स में बहुत सारे लोग आके कि नहीं वनवासी कहिए, जनजाति कहिए तरह का। और मेरा ये मानना है कि मैं इस आबादी को आदिवासी के नाम से ही जानता सुनता आया हूँ और कोई कारण नहीं है कि मैं किसी और नाम से इनको पुकारूं, और जो बाकी कारण आपने दिए हैं वो तो है ही हैं। खैर, लेकिन मैं आप जब बात रख रहे थे उसमें जो एक मसला आपने कहा कि जो आपके पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, जो आपके एमएलएज हैं, एमपीज हैं, ये बात सही है कि वो उस तरह से आदिवासी मसलों को विधानसभा में या लोकसभा में या राज्यसभा में नहीं उठाते हैं या उठा पाते हैं।
जिस तरह से बाकी जो समुदाय हैं उनके जो रिप्रेजेंटेटिव हैं। और हाल ही में किसान आंदोलन हमने देखा कि मतलब गवर्नर सत्यपाल मलिक जो बीजेपी के नॉमिनेट मतलब अपॉइंटेड गवर्नर हैं उन्होंने अपने वर्क की बात को बड़े प्रभावी तरीके से और मतलब बेखौफ होके उन्होंने उठाया और उन्होंने बार बार कहा कि आप हटाना चाहते हैं हटा दें। लेकिन अगर आपने इनकी मांगे नहीं मानी तो आप चुनाव हारने वाले हैं, मोदी जी का नाम भी आपको नहीं बचा सकता है। तो ये बात तो सही है और हाल ही में कुनार हेम्ब्रम जो एमपी हैं बीजेपी के पश्चिम बंगाल से संथाल आदिवासी समुदाय से आते हैं, उनसे मेरी बात हो रही थी, एक इंटरव्यू हमने उनके साथ किया था। तो जब मैंने उनसे पूछा कि पार्लियामेंट में आप कितना बोले, आप इतने मतलब संथाली भाषा को लेके इतने दिनों से काम कर रहे हैं, आपका दावा है, और संथाली भाषा में जो किताबें लिखी गई हैं पश्चिम बंगाल में उसमें कई तरह की त्रुटि भी आप बता रहे हैं। तो उनका कहना यह था कि देखिए साहब, बीजेपी में एक तो 300 से ज़्यादा सांसद हैं लोकसभा में, और दूसरा हम उतने आर्टिकुलेट भी नहीं होते, हम उस तरह से नहीं बोल पाते, इसलिए हमें कम मौका मिलता है। तो आपकी यहाँ तक तो बात मुझे समझ में आती है, आ, लेकिन आ, मुझे मतलब मैं आपसे जो जो मेरा सवाल है वो ये है कि आदिवासी समुदाय मैं मैंने आपसे भी सुना और भी कई आदिवासी इलाकों में सुना कि जब आदिवासी लोग डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज़ में जाते हैं तो वो एक तरह से जो पार्टी लाइन होती है उसी लाइन पे चलते रहते हैं और आदिवासी जो जो इश्यूज हैं उनसे कॉम्प्रोमाइज करते हैं। लेकिन क्या आपको नहीं लगता है कि जैसे दलित्स के मामले में अगर हम देखेंगे या ओबीसीज के मामले में हम देखेंगे कि ये बेहद ज़रूरी है कि जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उसमें आदिवासियों का रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए और संसद में अगर आपके सांसद या विधानसभा में आपके विधायक नहीं बोल रहे तो उनके ऊपर दबाव बनाया जाना चाहिए। ये लाइन शायद थोड़ी प्रॉब्लमेटिक होगी कि आप मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टीज़ जिनको कहा जाता है या रा, राष्ट्रीय स्तर की राजनीतिक दल उनको कहा जाता है, अगर वहाँ आदिवासियों का रिप्रेजेंटेशन ही नहीं होगा तो ज़्यादा मुश्किलें होंगी। जो जो अभी कम से कम थोड़ा बहुत दबाव बन पाता है या गाहे बगाहे इश्यूज जो उठते हैं बहुत ही रेयर उठते हैं और बहुत ही हास्यास्पद तरीके से भी चीजें नोटिस की है मैंने। पीछे हम लोग रिसर्च कर रहे थे कि संसद में आदिवासी मामले कैसे उठाए जाते हैं, कैसे उनका जवाब आता है। लेकिन मैं ये जानना चाह रहा हूं आपसे कि रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए और लीडरशिप में आदिवासियों को भी लाया जाए, जैसे बाकी समुदायों का ध्यान रखा जाता है, उसके लिए जरूरी है कि आपके जो पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उन पर दबाव बनाया जाए।
हाँ देखिए, एक तो आर्टिकुलेशन का जो सवाल आपने कहा, मुझे लगता है कि कुछ का तो ज़रूर मान सकते हैं, उनका आर्टिकुलेशन नहीं है। लेकिन आप अगर उनका पब्लिक रैली वगैरह आप सुनेंगे तो पब्लिक में तो ज़बरदस्त भाषण देते हैं, उसमें तो दो राय नहीं है। तो फिर आपका संसद पहुँचते वहाँ आपका आर्टिकुलेशन कैसे खराब हो जाता है, विधानसभा में आर्टिकुलेशन खराब हो जाता है। मैं सहमत हूँ आपसे कि मैं भी कुछ एमएलए लोगों को देता हूँ डेटा वगैरह, तो लोग बोलते हैं, उनके पास टाइम भी नहीं होता रिसर्च करने के लिए, स्वाभाविक है सी बात है। तो इसमें इंटेलेक्चुअल लोगों का भी भूमिका है। मैंने झारखंड में बहुत कोशिश की है कि जो इंटेलेक्चुअल लोग एक साथ मिले, बैठे, और जब विधानसभा शुरू हो उससे पहले दे मैंने कुछ एमएलए को क्वेश्चन भी लिख के दिया है कि क्या वहाँ पे उठाना है वगैरह वगैरह। लेकिन हमको लगता है कि देखिए main main stream political party निश्चित रूप से आपने कहा वो जो जिनके रेफरेंस से आज तक अगर आप इतिहास देखेंगे तो कहीं भी बड़े डिबेट होते हैं उसमें कोई आदिवासी को फ्रंट लाइन में वो लोग देते नहीं हैं, ये तो बहुत क्लियर है। तो इसके बारे में लेकिन मैंने कभी नहीं देखा कि जो एमपी हैं वो कभी भी आदिवासी, हो सकता है कि सभी दल के एमपी बैठते एक साथ में, मान लीजिए दिल्ली में एक कॉन्फ्रेंस करें, वहाँ से मैसेज देने की कोशिश करते तो चीजें बदलती, तो उन्होंने वैसे भी कोई कोशिश नहीं की। मतलब मैं आदिवासी एमपी या एमएलए के तरफ से कहीं कोई एफर्ट देखता ही नहीं हूँ, कहीं नहीं दिखता है। जैसे दूसरे लोगों का आप देखिएगा, जैसे फॉर एग्जाम्पल राजपूत लोगों का देख लीजिए, राजपूत लोग अलग अलग पॉलिटिकल पार्टी में होते हुए भी जब उनका समाज का मसला आ जाता है वो लोग एक फ्रंट पे आ जाते हैं, लेकिन आदि ऐसे आदिवासियों के में नहीं दिखता है। ये लोग पता नहीं अपने आकाओं से इतना डरते हैं कि क्या करते हैं, ये समझ में नहीं आता है। नहीं तो जो रेफरेंस आपको मैंने दिया, कौन सा इसके लिए वकील बन के आपको रेफरेंस को समझना है? संविधान समझने के लिए आपको <laughs> रेफरेंस के उतना बड़ा विद्वान होने की भी जरूरत नहीं है, कोई भी आपको बता सकता है। तो लेकिन आपसे मैं सहमत हूँ, निश्चित रूप से सिविल सोसाइटी और बाकी लोगों जो इंटेलेक्चुअल लोग हैं उनको मिलके एक बार इन लोगों के साथ बात करना चाहिए। लेकिन इसमें जानते हैं दूसरा प्रॉब्लम ये भी है, हम लोगों ने झारखंड में भी कोशिश किया, जब ये पॉलिटिकल पार्टियों से सिलेक्ट हो जाते हैं, इलेक्ट हो जाते हैं, एमपी एमएलए बन जाते हैं, ये इतना घमंड में आ जाते हैं, आपसे बात करने को तैयार नहीं रहेंगे। आप उनका सम्मेलन कर लीजिए ना, मान लीजिए झारखंड में हम एमएलए का कितना हम लोगों ने कोशिश किया, वो आएँगे नहीं आपके कॉन्फ्रेंस कॉन्फ्रेंस में, क्योंकि उनको लगता है कि वो सब कुछ जानते हैं, वो तो रिप्रेजेंटेटिव हैं भाई लाखों लोगों का, तो आपसे क्यों बात करेंगे। तो ये भी प्रॉब्लम है, एक तो जानेंगे नहीं, एक उठाएँगे नहीं, प्लस ये भी। और लेकिन उनके तरफ से तो भाई साहब बहुत अच्छा बैटिंग करते हैं वो लोग। आप चाहे अर्जुन मुंडा की भी बात कर लीजिए, आप इसकी बाबूलाल मरांडी की बात कर लीजिए, इन लोगों ने आदिवासी इलाकों में जा जा के कितने बार बोला कि आदिवासी लोग हिंदू हैं, आदिवासी लोग वनवासी हैं, उसमें तो उनको वो चुकते नहीं है कहीं भी कोई भी फोरम में बोलने के लिए। तो यही हम लोग को <laughs> देखना पड़ेगा, इसमें शायद और रिसर्च करना पड़ेगा। आप कुछ रिसर्च करके बताइए हम, ताकि हम लोग आगे उसको कुछ कर सकते हैं।
नहीं नहीं, मैं, नहीं नहीं, बिल्कुल आपको किसी रिसर्च की ज़रूरत नहीं है। हम तो कई बार अपना काम करते हुए आपके जो लिखा हुआ है उसको रेफरेंस के तौर पे इस्तेमाल करते हैं और उससे काफ़ी मदद मिलती है। और क्योंकि पार्लियामेंट और विधानसभाओं में डिबेट नहीं होता है, कम से कम आप लोग डिबेट करते हैं और उनसे कुछ इश्यूज डिस्कोर्स में आते हैं। ये बहुत ही अच्छी बात है, बहुत मुश्किल और अच्छा काम आप लोग कर रहे हैं और बहुत लंबे समय से कर रहे हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों का ये इंटरवेंशन जो है सिविल सोसाइटी के तौर पर, इंटेलेक्चुअल के तौर पर, एक्टिविस्ट के तौर पर, इसका कुछ फर्क पड़ेगा। फर्क तो पड़ता है, मतलब कितना पड़ता है वो डिग्री का मामला है, डेफिनेटली फर्क पड़ता है। और आपने जो कहा, मैं ये तो कतई नहीं मानता कि आ, मतलब जो आदिवासी इतने लाखों लोगों को रिप्रेजेंट करना करने के लिए विधानसभा या लोकसभा पहुँचते हैं कि वो आर्टिकुलेट नहीं कर पाते हैं। आ, सवाल असर्शन का है शायद, और जमीन, आप जैसे लोग जब जमीन पर काम करेंगे और जमीन पर आंदोलन पैदा होता है, जैसे पत्थलगड़ी का उदाहरण है, जब आप एक बड़ा आंदोलन खड़ा करते हैं तो मुझे लगता है कि तब किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के रिप्रेजेंटेटिव पे वो दबाव बनता है, उनको वो करना पड़ता है जो उन्हें करना चाहिए। लेकिन आपने बिल्कुल सही कहा कि <laughs> सांसद बनने के बाद और विधायक बनने के बाद जो आराम की जिंदगी मिलती है और जो एक एयर आती है वो तो आती ही है, उसको हवा, उस हवा को निकालने का एक ही तरीका है कि जमीन से दबाव बने। मुझे लगता है कि आप लोग
देखिए, इसका मैंने कई एक ग्रास रूट सम्मेलनों में इस बात को कहा है, ये चीजें बदलेगी तब अगर राजनीति का जो लगाम है वो समाज के हाथ में हो। अब उल्टा क्या है कि समाज समाज मतलब लोग इसको, मतलब मान लीजिए हम आज लोगों के साथ घूम रहे हैं, साथ साथ में हैं, जैसे ही कल को कोई पॉलिटिकल पार्टी से चुनाव में जीत जाता हूं, लोग मुझे इतना फूल माला पहना के भगवान बना देंगे, तो कल से मैं तो फिर उनके साथ नहीं रहूंगा। तो ये समस्या है। इसलिए मैंने कहा कि लगाम समाज के पास हो तो हर एक नेता डरेगा। आप जो मतलब मसला उठाएंगे वो उठाएगा। और मैंने इसको देखा भी, मतलब एक बार बहुत बड़ा सम्मेलन हो रहा था सराना जंगल की तरफ, बहुत बड़ी भीड़ थी, हालांकि वहां के रिप्रेजेंटेटिव जो थे उनको बुलाया नहीं गया था, अभी नाम लेना सही नहीं होगा, लेकिन उनको जब पता चला कि यहाँ इतना भीड़ है तो वो अपने आप आ गए। तब जब मेरी बोलने की मेरा वक्त आया तो मैंने सीधा सवाल खड़ा किया कि सरांडा जंगल में इतना दिन से आयरन और निकाला जा रहा है, लेकिन ये हालत क्यों है? तो हम हम लोग को जानना चाहते हैं, हम लोग को बताना चाहिए कि हमारा पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेटिव जो भाई यहाँ से हैं, उन्होंने आज तक क्या क्या मसला उठाया विधानसभा में। मतलब इतना ताकत के साथ वहाँ मैंने रेफरेंस के साथ बातें की, जब उनका वक्त आया तो उनको बोलना पड़ा, लेकिन वो बोले कि बस हो भाषा को ले उठाया। तो आप समझ सकते हैं कि वो मान लीजिए दस साल से वहाँ से चुनाव जीत रहे हैं और मतलब एक ही बात किया उन्होंने आज तक। तो ये हालत है। लेकिन वही है, आप सही बोले मतलब ग्रास रूट में दबाव पड़ेगा तो होगा और वही मैं, मैं मुझे रास्ता दिखता है। इसके लिए वही है कि समाज जो है अपना पॉलिटिकल नेताओं का लगाम अपने पास रखे। अगर ये हो जाता है तो फिर सब कुछ होगा।
हाँ, धन्यवाद सर इस प्रश्न का उत्तर देने के लिए। अब हमारे पास हाँ, यमुना देवी गुप्ता एक आपसे प्रश्न करना चाहती है। यमुना देवी, आप अपना प्रश्न कीजिए।
नमस्ते सर, मेरा नाम यमुना देवी गुप्ता, मैं पीएसए की कोर कमेटी की सदस्य हूँ। और मेरा आपसे यह प्रश्न है कि जब हम ट्राई आदिवासी महिला की बात करते हैं तो जो हमें गूगल के द्वारा या तो रिसर्च के द्वारा पता चलता है कि आदिवासी महिला दुगना काम करती है मतलब माइंस में निका माइंस हो गए या कोई भी माइनिंग जो है उसमें तो उसे उस तरह का पगार भी नहीं दिया जाता और उसे वर्क मतलब जो काम है उसे डबल करवाया जाता है। तो महिलाओं की, आदिवासी महिलाओं की स्थिति में आपका क्या राय है?
देखिए, इसमें मैं कुछ अलग तरीके से बहुत सोचने लगा हूँ। अगर आप जनरल महिला और आदिवासी महिला के साथ अगर कंपेयर करेंगे तो डेफिनेटली आप इक्वालिटी के तराजू में आदिवासी महिलाएँ बहुत आगे दिखाई देंगी कई एक संदर्भ में। लेकिन कई एक ऐसे संदर्भ हैं जहाँ पे गड़बड़ियाँ हैं और मैं उस मसला में सीधा मैं आवाज़ उठा रहा हूँ। आपने मैं का माइंस का कहा, एग्रीकल्चर में भी आप जाएँगे जो ट्रेडिशनल मतलब गाँव वगैरह में होता है, वहाँ पे आप देखेंगे कि वेज वगैरह पुरुषों से कम दिया जाता है। ये सब चीज़ें बहुत सारा नेगेटिव चीज़ें आई हैं। अभी उड़ीसा मैंने इसी साल गया था, वहाँ पे एक गाँव में मैं ये शोक रह गया कि लड़कियाँ बैठी थी और लड़के सबका मिल के हम मीटिंग कर रहे थे, तो कुछ लड़के उठ के चले गए। तो मैंने लड़कों और कुछ नहीं आया, तो मैंने लड़कियों से पूछा कि ये क्यों नहीं आप लोगों से साथ बैठते हैं? तो बोले कि हमारे समाज में ऐसा ही है कि पुरुषों का जो मीटिंग होता है उसमें महिलाएँ नहीं आती, इसलिए लड़कियाँ नहीं आती है। तो ये सब चीज़ें कहीं कहीं से लोग लिया है। तो मैंने उन सब चीज़ों को कहा कि इसमें रेवोल्यूशन करने का ज़रूरत है, तो उन लड़कियाँ कितना करेंगी अलग बात, मैंने लेकिन मैंने उनको कहा कि देखो उनको सीधा आप बोलो कि जो हमारे साथ बैठ नहीं सकते हैं, आप जब शादी का वक्त आएगा तो आप लड़कों से ही शादी करो, क्योंकि जब आप समाज में हमारे साथ नहीं बैठ सकते हो तो आप शादी कैसे कर सकते हो हमारे साथ। तो इस सब तरह की चीज़ें करने से ही चीजें बदलेंगी। उसी तरह खेती में कई जगह मैंने देखा कि ये आ, सोच है कि आदिवासी लड़कियां अगर हल चलाएं, महिलाएं हल चलाएंगी तो बारिश नहीं होगा, इसलिए उनको हल नहीं चुना है। तो मैंने कई बड़े बड़े सभाओं, महिलाओं के सभा, पुरुष भी थे, मैंने कहा कि आजकल तो ऐसे बारिश नहीं हो रही है, तो एक बार आप चला के देखो, देखते हैं भगवान पानी देता है कि नहीं देता है। तो ये जो होता क्या है ना कि परंपराएं, मैं हर एक समाज, उसी तरह आदिवासी समाज, समाज की जो परंपराएं होती है ना, सारे परंपराएं अच्छा नहीं है। इसलिए मैं बोलता हूँ आदिवासी समाज का जो भी परंपराएं हैं, अगर किसी को रोकता है तो उसे परंपराओं को परंपरा का हिस्सा नहीं रखना चाहिए। क्योंकि परंपराएं कैसे बनती है, एक आदमी हो सकता है कुछ वजह से बना दिया और अगली पीढ़ी उसको परंपरा मान लेता है। उस मसले पर एक ऐसे माना जाता है, आपने भी सुना होगा कि एक व्यक्ति जो है पूजा कर रहा था तो शायद उसका कुत्ता डिस्टर्ब कर रहा था बार बार, तो उसको उसने बांध दिया, बाद में परंपरा बन गया। जब लोग ऐसे कर रहे थे, किसी ने पूछा आप पूजा करने से पहले कुत्ता क्यों बांधते हैं, तो उन्होंने कहा चूंकि ये हमारे पूर्वज करते आए हैं। तो मैं बिल्कुल उस संदर्भ में if but मेरा नहीं है, ये सब चीजें बदलनी चाहिए। जब हम अगर कहते हैं कि आदिवासी समाज दूसरे गैर आदिवासी समाज से बेहतर है इक्वालिटी के फोरम ये में, तो आदिवासी महिलाओं को मतलब हर जगह पे बराबर बराबरी का हक होना चाहिए। उनको अगर वेज नहीं दिया जा रहा बराबरी, वो गलत है, उनको वेज बराबर मिलना चाहिए। उनको जो भी अधिकार हैं, चाहे मान लीजिए ग्राम सभाओं में कई जगह देखिएगा कि ट्रेडिशनल चलता है, मतलब बाप अगर गांव का अध्यक्ष था, मुंडा था, बेटा मुंडा बनेगा, महिलाएं तो है नहीं, तो ये सब चीजें आप नहीं चलनी चाहिए। जब हम इक्वालिटी की बात करते हैं, दूसरा समाज का हम चैलेंज करते हैं, तो वो हमारे यहाँ दिखना भी चाहिए।
जोहार, मैं जरूर राउरकेला से। सर, मैं एक तो सवाल है, ठीक है, हम लोग का बहुत बड़े अभी जैसे अवेयरनेस प्रोग्राम हो रहा है, लेकिन अभी जमीन स्तर पर देखा जाए तो सब तरफ अभी हम लोग डिवाइडेड हुए हैं, मेनली रिलीजन को लेके। अभी जैसे आदिवासी आदिवासी में ही हम लोग डिवाइडेड हैं मेनली, और वही जो है डिवाइड करने का है वो रिलीजन है। तो जैसे कि देखा जाए कल का ही यहाँ पर हम लोग उड़ीसा में एक ठो इधर हम लोग का डिस्ट्रिक्ट सुंदरगढ़ में एक ठो रैली हुआ था। अभी ओसीएल का जनसुनवाई इधर बहुत बड़ा एरिया वो लोग को जैसे डिस्प्लेस होने वाला है, तो इसके हिसाब से तो वहां पर देखा गया जैसे कि ज्यादातर मैंने यहाँ पर महिला का ही ज्यादा योगदान था, पुरुषों का तो बहुत कम ही। और इसमें भी देखा जाए तो फिर सरना भाई लोग थोड़ा पीछे ही थे, ऐसा भाई। तो हम ऐसा बात नहीं है कि सरना भाई, ईसाई भाई, सबका किसी का पर्टिकुलर मामला है, सबका आदिवासी मतलब सबका एरिया है, सबका जमीन है, सबका वहां पर पूर्वज थे। लेकिन अभी इसे हम लोग ही यहीं पर है जमीन स्तर पर डिवाइडेड हो रहे हैं, तो यही हम लोग एक यूनिटी को कमजोर कर रहे हैं, जैसे कि इसलिए कि हम लोग माने हाई लेवल में हम लोग अपना आवाज को बुलंद कर नहीं सक रहे हैं। मेरे थोड़ा सा कैसे उन लोग को एक तो हम लोग यूनाइटेड कर सकते हैं सब मिलके?
देखिए, इसमें एक तो हमें इतिहास से सबक लेना चाहिए कि जब अंग्रेज आए, मतलब वो जो बक्सर की लड़ाई जीतने के बाद जब उन लोगों ने उनको दीवानी अधिकार मिल गई सत्रह सौ चौसठ पैंसठ में, चौसठ में जीते, पैंसठ में अधिकार मिला। उसके बाद जब आदिवासी इलाकों में घुसे तब आदिवासियों ने क्या कहा, ये हमारा जमीन है, ये भगवान ने दिए, इस पर सरकार कहाँ से बीच में है, हम टैक्स नहीं देंगे, आपका कागज हमको नहीं चाहिए। वहां से लेके बिरसा उलगुलान तक आप देखिए, आदिवासी लोग निरंतर जीते हैं। ब्रिटिश हुकूमत को जो है कि घुटने टेकवा दिया। आप संताल हुल में देखिए, साठ हजार संताल एकजुट हुए, जिसमें से लगभग बीस से पच्चीस हजार मारे गए। वो लोग लड़ाई जीते। क्यों लड़ाई जीते? क्योंकि वो एक थे। अभी क्या हो गया हम लोग का मल्टीफोल्ड, सिर्फ आपने रिलीजन का बात किया, हम मल्टीफोल्ड में डिवाइडेड है। हमारा जल जंगल जमीन सारे नारा हम सब कुछ दे रहे हैं, लेकिन हर जगह पे आप देखिएगा हम हारने की स्थिति में क्यों? क्योंकि हम मल्टीपल डिवाइडेड है। एक तो धर्म के नाम पे आपने कहा, दूसरा समुदाय के नाम से भी डिवाइडेड है। कहीं जहां पे धर्म नहीं है वहां समुदाय है। आप मुंडा है, ये उरांव है, ये फलाना है, ठिकाना है, आप वो भी नहीं है तो राजनीतिक दल नहीं है। अगर बीजेपी ने कोई कानून लाया तो कांग्रेस वाले आदिवासी नहीं सब मतलब उसके विरोध में, और बीजेपी वाले आपको साथ नहीं देंगे। अगर कांग्रेस ने कानून लाया तो कांग्रेस वाले बोलेंगे अच्छा है, बीजेपी में जो है वो विरोध करेंगे। तो आप धर्म के नाम से, समुदाय के नाम से, पार्टियों के नाम से और तरह से एरिया के नाम से भी डिवीजन, तो ये मल्टीपल डिवीजन से आदिवासी ना अपना पहचान बचा पाएगा, ना जल जंगल जमीन, ना अस्तित्व। ये आदिवासी को समझना पड़ेगा। जितना जल्दी वो समझेगा उतना जल्दी उसका बचेगा, अगर वो नहीं समझेगा तो अंत में रोने के अलावा कुछ नहीं मिलेगा। आपको याद होना चाहिए कि इस देश में सोलह करोड़ दलित थे, अभी उनकी जनसंख्या और भी बढ़ गई, लेकिन मेजोरिटी के पास एक इंच जमीन नहीं है रहने के लिए। उनके साथ किस तरह से इस देश में भेदभाव हो रहा है आप देख ही रहे हैं। मंदिर में प्रवेश नहीं है, कहीं कुत्ता से भी उनकी स्थिति बदतर कर दी जाती है। अगर उसने दलित ने कुत्ता को रोटी दिया तब कुत्ता को आ, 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 ये अशुद्ध माना गया। ये सब चीजें हो रही है, इसे आदिवासी को समझना चाहिए। हमारे आदिवासी आज भी फ्रंट में क्यों है? क्योंकि उसके पास जल जंगल जमीन है। जिस दिन आदिवासी का जंगल चला गया, इलाजा का चला गया, कीड़ा मकोड़ा का अलावा आप कुछ नहीं रहेंगे। आज भी देखिए किस तरह से सीधे जो है कि आर्म फोर्स किस तरह से हत्या कर रहा है, आप देख ही रहे हैं ना। छत्तीसगढ़ में आप देख लीजिए, उड़ीसा में आप देख ही रहे हैं, झारखंड में आप देख ही रहे हैं, कल परसों जो है कि वहाँ नागालैंड में क्या हुआ आप देख ही रहे हैं क्या हो रहा है। नक्सली बोलते सीधे उड़ा दो। तो ये सब चीज को देखने के बाद भी अगर आदिवासी नहीं सुधरेगा तो उसको कोई नहीं बचा सकता। आदिवासी को बचना है तो खुद को तय करना पड़ेगा। अगर आप सही लड़ाई लड़ेंगे तो हमारे जितने गैर आदिवासी भाई बहन हैं जो हमारे मुद्दे जानते हैं, वो, वो समझते हैं, वो भी हमारा साथ देंगे। लेकिन फ्रंट में लड़ना हम लोगों का है, ये आदिवासी को तय करना होगा।
धन्यवाद सर, धन्यवाद। तो मैं आग्रह करूंगा किसी और को कोई प्रश्न है तो वो कर सकता है, क्योंकि हमारे पास 5 मिनट है। तो एक प्रश्न है चैट बॉक्स में। जोहार सर, आपका व्याख्यान अत्यंत ज्ञानवर्धक रहा। जैसा कि प्रत्येक मसले की आदिवासी दृष्टि से देखना चाहिए और आपने विकास की बात की, तो मेरा प्रश्न यह है कि आदिवासियों के संदर्भ में विकास का क्या अर्थ है?
देखिए, आदिवासियों के संदर्भ में विकास का अर्थ यही है कि हम सह अस्तित्व पर विश्वास करते हैं। तो हम जो है प्रकृति के साथ जीते हुए अपने उन जरूरतों को पूरा करें, लेकिन उन जरूरतों को इतना ज्यादा आप मत दिखा दीजिए कि उसके लिए आप प्रकृति को ही दोहन करना पड़े, तो हम उसको विकास नहीं करते। ग्रोथ, प्रकृति का डेवलपमेंट फिलोसफी क्या है? अगर एक बीज पड़ा है तो नेचुरल रूप से ग्रोथ करेगा। तो हम कह रहे हैं कि सारे चीजें नेचुरल तरीके से होना चाहिए। अभी क्या किया जा रहा है? अननेचुरल तरीके से। जो प्रकृति के साथ जीता है उसको बोलता है ये पिछड़ा है, असभ्य है, जंगली है, वगैरह वगैरह। तो आप देखिएगा कि लोग <clears throat> विकास किसको बोल रहे हैं? विकास आज बोलता है कंक्रीटाइजेशन, जंगल जमीन सब खत्म करो और पक्का बिल्डिंग बना दो, वो है विकास। तो क्या आप उससे पक्का बिल्डिंग से हवा ले सकते हैं? आज ऑक्सीजन बिक रहा है, बोतल में शुरू हो गया ना, पानी जैसे बिक रहा है वैसे ऑक्सीजन भी बिक रहा है, बिकना शुरू हो गया। तो आप कितना कितना दूर तक विकास में जाएंगे? क्या मतलब गूगल से जो है कि रोटी डाउनलोड कर पाएंगे क्या? आपको जमीन रहेगा तब आप अनाज ही खाएंगे ना। तो हमें तय करना पड़ेगा कितना दूर तक। आज आप देख लीजिए क्या हो रहा है, बोलता है कि साइंस ने इतना तरक्की कर गया, हम चांद पर चले गए, मार्स पर चले गए, अमेरिका में बैठा हुआ आदमी जो है उससे हम यहाँ से फोन पर मतलब चेहरा देख के बात कर सकते हैं। लेकिन वही साइंस तो घुटने टेकवा दिया ना उसी साइंस को कोरोना ने। कोरोना इतना ज्यादा जो है कि अपना वेरिएंट बदल रहा है, इतना दुनिया का साइंटिस्ट किसी को पता नहीं चल रहा है। आज तक एक जो है कि वैक्सीन नहीं बना पाए, अब कितना दूर जाएंगे? ये क्यों हो रहा है? क्योंकि आपने प्रकृति के का इतना दोहन कर दिया है और खुद को इतना जो है कि आ, ये मतलब शिक्षित सभ्य और इतना विकसित बना बता दिए हैं। तो चैलेंज लीजिए कोरोना से। कोरोना जैसा और कितने आने वाले समय में वायरस निकल के आएंगे जो मानव सभ्यता को खत्म कर देगा। मानव अपना मतलब अभी वो विकास के नाम पर ये स्थिति में हम आ गए हैं कि अपना अस्तित्व समाप्ति का इतिहास मानव ने लिखना शुरू कर दिया है। वो तो बाकी चीज का अस्तित्व तो खत्म ही कर रहा है, जैसे डायनासोर का अस्तित्व खत्म हो गया, बहुत सारे कीड़े मकोड़े, जैसे यूएन का रिपोर्ट बोलता है लगभग 60% ऐसे जीवित प्राणी चीजें हैं वो खत्म हो गए धरती से।
तो साठ का खत्म हुआ तो मानव का भी खत्म होने में टाइम नहीं लगेगा। मैं क्या बोल रहा हूँ कि अभी so called corporate development model को रिविजिट करने की ज़रूरत है। हमें नीड बेस पे चलना चाहिए। नीड बेस की ज़रूरत इंसान को और नीड को भी तय करना, ऐसा नहीं कि हम हर कोई को हवाई जहाज़ चाहिए। क्या आप तभी विकसित बोलेंगे जब एक एक आदमी के पास लैपटॉप आ जाएगा, एक एक आदमी के पास हवाई जहाज़ आ जाएगा और तब तक कुछ और आ जाएगा। एलोन मस्क जैसा आदमी बोलेगा दूसरा ग्रह में हम जाएँगे, उसी तरह दूसरे भी करेंगे और जितना धरती को तबाही करेंगे वो तो आप जान ही रहे हैं। तो हम सारे लोगों को तय करना पड़ेगा। आदिवासी का इतना एक उदाहरण देता हूँ मैं आपको। एक बार हमारे जिला में ही एक गाँव में बड़ी मीटिंग हो रही थी, ऑस्ट्रेलिया के लोग आए हुए थे, लगभग पंद्रह गाँव का लोग। तो वो लोग खेती में मदद कर रहे थे। तो उन्होंने कहा कि हम लोग पिछला साल दिया था, इस साल और देना चाहते हैं, तो आप लोग बताइए कि हम किसको दें। तो गाँव के लोगों ने कहा कि देखिए पिछले साल आपने दिया था लेकिन कुछ लोग छूट गए थे, इस साल उनको भी मदद कीजिए ताकि हम लोग जो है कि सभी एक साथ मिल के आगे बढ़ सकते हैं। तो ये जो एक साथ आगे बढ़ने की, इसमें हमारा आदिवासी डेवलपमेंट फिलोसॉफी में कहीं भी जो है कि कंपटीशन नहीं है, ये सब चीजें। तो जहाँ कंपटीशन रहेगी सब कुछ बर्बाद होगा, क्योंकि एक के पास गाड़ी आएगा दूसरा भी चाहेगा, तीसरा भी चाहेगा, एक के पास तीन तला बिल्डिंग है चौथा भी चाहेगा कि हमारे पास भी हो, तो यही तो हो रहा है ना। तो अगर धरती को बचाना है, मानव सभ्यता को बचाना है, मानव अस्तित्व को बचाना है, तो हमें रिविजिट करना पड़ेगा। इसके अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं है। और आदिवासी का रास्ता ही वही है कि प्रकृति के साथ जियो और प्रकृति को प्यार करो, प्रकृति के साथ जो है कि आगे बढ़ो और प्रकृति को विनाश मत करो। प्रकृति ने हमें सब कुछ दिया है। धन्यवाद।
सर आखिरी ये दो प्रश्न है।
सर एक सर
हाँ, आखिरी दो प्रश्न मैं चैट बॉक्स से लेना चाहूँगा क्योंकि हमारे पास समय की थोड़ी कमी है। तो हरे कृष्ण क्वेरी का एक
नहीं, अभी हमें साढ़े छः हो गए, मतलब आप उसमें जा सकते हैं आगे, तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है।
अच्छा, तो मैं ये दो प्रश्न पहले ले लेता हूँ पहले, फिर उसके बाद देखते हैं अगर किसी के पास प्रश्न रहे तो।
ठीक ठीक ठीक।
तो चैट बॉक्स में एक प्रश्न है हरे कृष्ण क्वेरी का, यूनिवर्सिटी में बच्चों को किस तरह ट्राइबल स्टडीज पढ़ाई जाए ताकि और अच्छे से ट्राइबल इश्यू को वो जान पाए।
जी सर एक है।
ये सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ झारखंड के बारे में आ, आपके बारे में इन्होंने जाना है, तो ये आपसे ये प्रश्न पूछ रहा हूँ।
यूनिवर्सिटी में क्या पढ़ाई जाए? <clears throat> देखिए, यूनिवर्सिटी से कितना, मैं कभी कभी सोच में पड़ जाता हूँ। जब बिरसा मुंडा के बारे में मैंने पढ़ा तो मुझे पता चला कि बिरसा मुंडा जब मिडिल स्कूल में थे उसी समय में उनको आदिवासियों के साथ जो शोषण अत्याचार हो रहा था और आदिवासियों का जमीन जो लूटा जा रहा था, उन सब के बारे में समझ आ गई थी। तो मैं सोचता हूँ कि हमारे जितने आदिवासी लड़के लड़कियाँ कॉलेजों में बड़े बड़े यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं, वो आज तक भी आदिवासी इशू कैसे नहीं समझते हैं भाई, जब एक आदमी मिडिल क्लास मतलब मिडिल स्कूल में समझ सकता है।
इसका मतलब निश्चित तौर पर उन्होंने भाई साहब ने जो आवाज सवाल उठाया लाजमी है। यूनिवर्सिटी में कैसे पढ़ाया जाए, मुझे लगता है कि वो तभी हो सकता है जब जो लोग प्रोग्रेसिव तरीके से बुक्स लिख रहे हैं उनका बुक्स को वहां पे पढ़ाना चाहिए। लेकिन आपको लगता है कि यूनिवर्सिटियों में ये पढ़ाने की ताकत है? फॉर एग्जाम्पल, मैंने जो आदि, आदिवासियों के साथ जिस तरह से अत्याचार हुआ झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ में एंटी नक्सल ऑपरेशन के नाम पर, उस पर मैंने 400 पेज का किताब लिखा, endless cry in the red corridor. आप हमको बता दीजिए देश का कौन सा यूनिवर्सिटी में ताकत है endless cry in the red corridor पढ़ा को सिलेबस में डालने का ताकत है? नहीं है। तो जब ताकत नहीं है तो फिर क्या सजेशन दिया जा सकता है? उसी तरह आदिवासी पहचान और अस्तित्व जो मेरा बुक है, क्या कोई यूनिवर्सिटी इसको पढ़ा सकता है, अपने सिलेबस में डाल सकता है? अगर ये सब चीजें डालेंगे तो, तो निश्चित रूप से आदिवासी जान जाएगा कि उनके साथ क्या अत्याचार हुआ। हुज कंट्री it is में तो एक से किताब लिखा, उसी तरह और भी बहुत लोग लिखे हैं, जैसे डॉक्टर रामदयाल मुंडा का मैंने अब रेफरेंस दिया। जो आदिवासी लेखक लिख रहे हैं उनको तो यूनिवर्सिटी में पढ़ाया ही नहीं जा रहा है। किसको पढ़ाया जा रहा है? जो गैर आदिवासी लिख रहे हैं कि आदिवासी हड़िया पीने वाला समाज है, वो चीटी खाने वाला समाज है, ये गरीब है, पिछड़ा है, अनपढ़ है, गंवार है, ये सब लिख रहे हैं, उनको पढ़ाया जा रहा है।